चलिए आज हम इवेंट पे जा रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहला इवेंट जो है वो मैरिज का इवेंट है। तो आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि मैरिज के इवेंट में हमें क्या-क्या दिखना है, देखना है।
सर सर दो दो तीन क्वेश्चन है।
हाँ जी बोलिए, पूछिए पूछिए।
अच्छा, वो जूम का हैंड रेज बटन आप देखते हैं या नहीं?
हाँ हाँ देख लिए देख लिए।
यूज करते हैं उसको या बीच में ही हम पूछ ले कुछ भी एकदम घुस के?
हाँ हाँ, वो एक्चुअल में क्या है, मैं सबको अनम्यूट करता ही नहीं हूँ, तो इसीलिए आवाज आती है तो मैं अलर्ट हो जाता हूँ। <laughs>
अच्छा,
हाँ मैं सबको अनम्यूट ही नहीं करता।
तो तो वो हैंड रेज करने की जरूरत नहीं है इसका मतलब।
म्यूट ही। हाँ हाँ, आप डायरेक्ट पूछ सकते हैं। अब छोटी सी क्लास है अपनी, दो तीन सौ वाली क्लास नहीं है, इसलिए कोई डरने की जरूरत नहीं है।
अच्छा अच्छा, ठीक
कभी भी आप कोई भी क्वेश्चन, ठीक है। और मुझे, हाँ मुझे ऐसा लगेगा कि मैं बोलूँगा नहीं टॉपिक हो जान दीजिए फिर पूछे, तो वो मैं पहले ही बोल, अन्यथा आप बीच में भी पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
ठीक है। तो ए, नहीं नहीं, ऐसा है ना, बीच में क्वेश्चन पूछने से जैसे इंटरप्ट हो गया ना, अभी भी आप शुरू करने वाले थे तो इंटरप्ट को हो गया एक तरीके से।
देखिए, हाँ नहीं नहीं देखिए, पढ़ने का एक तरीका बताता हूँ। पेशेंस, मतलब मैं आपको एडवाइस नहीं कर रहा हूँ, फॉर्मूला बता रहा हूँ जो मैं खुद भी यूज करता हूँ, क्योंकि I am also a student of astrology, है ना। तो क्या है, सबसे पहले तो धीरे धीरे क्या है, क्वेश्चन ऐसी चीज है ना, उत्सुकता क्रिएट करता है। अरे ये पूछ लो। कभी कभी क्या होता है, वो टॉपिक चलता रहता है चलता रहता है, वो जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं वो ऑटोमेटिक आ जाता है, ठीक है। तो वो टॉपिक जैसे ही कंप्लीट हो जाए और फिर आपको ऐसा लगे कि यार वो चीज़ तो आई नहीं, अब तो पूछना ही पड़ेगा, तो मतलब थोड़ी देर रोक के रखें, ऐसा लगे कि नहीं यार वो चीज़ नहीं आई तो अब तो पूछना है, तो पूछ लीजिए, ठीक है। चलिए।
ठीक। ये लास्ट क्लास से रिलेटेड क्वेश्चन है।
नमस्कार सर।
हाँ
ये जो आपने ओ टू थ्योरी पढ़ा है, तो जो सॉफ्टवेयर है, चाहे एस्ट्रोसेज है या कोई है, उसमें ये L one L two L three L four करके है।
जी। हाँ L one L two L three four जो है वो वही है जो मैंने आपको बताया था ना।
तो वही,
हाँ नंबरों की पोजीशन।
हाँ, ओ वन ओ टू जो आपने बताया है वो वो- वहाँ पे L one L two L three L four करके है।
हाँ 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 लेवल वन, हाँ level two level three level four, हाँ क्योंकि उसको लेवल इस शब्द इसलिए दिया क्योंकि उसके अकॉर्डिंग उसको प्रयोग करें, इस्तेमाल करें।
अच्छा अच्छा, ठीक। वहाँ पे ऐसे टेबल्स दिए हुए हैं ना।
हम्म अब ये, हाँ।
ये ओ वन ओ ओ टू शायद किसी सॉफ्टवेयर में इस तरीके से नहीं है शायद।
नहीं ओ वन ओ टू तो किसी में लिखा ही नहीं रहता है, सब में ए बी सी डी, ऐसा A B C D L one L two L three L four ऐसा लिखा रहा है।
हाँ, A B A B C D भी होता है।
वो एक्चुअल में बना है ओ टू थ्योरी के बेस पे।
राइट राइट।
जैसे जैसे मैं जो केपी स्टार वन यूज करता हूँ उसमें तो कुछ नहीं लिखा है ना, ए बी सी डी लिखा है ना एल वन एल टू लिखा है, कुछ नहीं लिखा।
तो हाँ, उसमें वो पूरा हेडिंग ही लिखा हुआ है कि स्टार लॉर्ड और वो।
हाँ हाँ वो सीधे नंबर्स लिखे हुए हैं, तो उसको मैं ऑटोमेटिक समझ जाता हूँ कि वो ओ टू थ्योरी पे बेस्ड नंबर है और फर्स्ट पोजीशन का कौन सा, सेकंड कौन सा।
तो
बताइए।
तो ओ वन ओ टू देखने के लिए हमें वो टेबल रेफर करना है।
हाँ हाँ
ठीक है, ओके। अच्छा, नेक्स्ट एक क्वेश्चन ये है कि जो एस्पेक्ट और कंजंक्शन उसको आपने स्क्रिप्ट में नहीं लिया अभी तक।
हम्म
जो आपने एग्जांपल अभी तक लास्ट क्लास में जो बताया।
हाँ नहीं लिया। हाँ हाँ नहीं लिया। देखिए ये क्या है, थोड़ा सा अपना बेसिक कोर्स है, है ना।
अच्छा।
जब हम बहुत सारी चीजों को ढूँढने में असफल हो जाते हैं तब कौन से फॉर्मूलेज अपनाने हैं, क्या सोचना है, क्या देखना है, ठीक है। वन एट्टी डिग्री की हिट देखनी है, आस्पेक्ट देखना है, वेस्टर्न केपी में वेस्टर्न आस्पेक्ट चलता है, ठीक है। तो वो सारी चीजें कैसे देखनी है, ये सब आगे के पार्ट्स हैं, ठीक है।
हम्म। तो नॉर्मल नॉर्मल कंजंक्शन एस्पेक्ट के हाउसेस आप नहीं लेंगे?
नॉर्मल।
जो एस्पेक्ट नॉर्मल एस्पेक्ट होते हैं, जो वैदिक एस्पेक्ट है, तो वो वाले एस्पेक्ट आप इस स्क्रिप्ट में शामिल नहीं कर रहे हैं?
हाँ हाँ। नहीं अभी शामिल नहीं कर रहे बेसिक में, ठीक है।
अच्छा, बेसिक ये जो ये जो क्लासेस हैं इसमें नहीं है, एडवांस में है वो।
हाँ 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 हाँ। एक्चुअल में क्या है, मैं आपको बता रहा हूँ। जब भी कृष्णमूर्ति पद्धति की बात कर रहा हूँ, इसमें आस्पेक्ट्स वगैरह कंजंक्शन तो मायने रखता है, कंजंक्शन बहुत मायने रखता है, लेकिन आस्पेक्ट की बात करें एक तो वो वेस्टर्न आस्पेक्ट मानते हैं। वेस्टर्न मतलब होता है डिग्री बेस्ड आस्पेक्ट, ठीक है। Good aspect, bad aspect, mild, है ना। ये वेस्टर्न आस्पेक्ट कहलाती है। हमारे यहाँ तो वही है, सैटर्न की तीन सात दस, ठीक है, मंगल की चार आठ, ठीक है, और सात तो सबकी फिक्स है। इसमें क्या होता है, जब हम रिजल्ट को फाइंड आउट करने में असफल होते हैं तो हमारा, जैसे मैंने आपको बताया, प्रिडिक्शन देखने के तीन फॉर्मूले हैं। प्लैनेट कहाँ बैठा है, उसकी राशियाँ कहाँ हैं, उसके बाद थर्ड नंबर पे रखा गया है क्या, उसके एस्पेक्ट्स को रखा गया। तो जब हम फर्स्ट और सेकंड में विफल हो जाते हैं तब हमें एस्पेक्ट्स पे जाना पड़ता है, तब हम देख,
तो वो जाएंगे, वो जाएंगे आगे, हम क्लास में जाएंगे।
हाँ वो आगे की चीजों में है। हाँ वो आगे।
अच्छा अच्छा। अच्छा, एक और थर्ड जो है क्वेश्चन ही है, उसके बाद एक रिक्वेस्ट है, सॉरी अब मैंने ज्यादा टाइम ले रहा हूँ।
हाँ। हम्म
वो एक हाउस, एक जो भी केपी कुंडली बन के आती है उसमें एक हाउस सिग्निफिकेशन का टेबल होता है,
हम्म हम्म।
तो उसका कोई यूसेज है या आप आगे पढ़ाएंगे?
ये हाँ, वो आपके क्वेश्चन लगभग लगभग सब आगे से रिलेटेड। <laughs> ये ये कुंडली
ये भी
अच्छा,
जो आ रही है,
एडवांस का ही पार्ट है ना।
एक सेकेंड, कुंडली दिख रही क्या मेरी, स्क्रीन वाली स्क्रीन दिख,
हाँ अब आ गई है।
यस सर। हाँ जी, दिख रही है, दिख रही है।
हम्म।
आप।
ये किसकी बात कर रहे हैं आप, ये जो हाई हाउस के सामने प्लैनेट्स लिखे हैं?
ये नहीं, ये तो प्लेनेट सिग्निफिकेशन हो गया और ये कस्प चार्ट हो गया।
हाँ हाँ हाँ।
एक आता है हाउस सिग्निफिकेशन के कौन से कौन से हाउसेस के कौन से प्लेनेट सिग्निफाई कर रहे हैं।
हाउस से, हाँ हाँ ये लिखे है ना, ये ये ब्लू, ये लिखा ना, ये दिख रहा है ना। फर्स्ट हाउस के हाउस सिग्निफिकेटर प्लेनेट है मार्स, सेकंड हाउस का मरकरी, मार्स, वीनस।
हाँ, उन तो इसमें कंबाइंड कर दिया है, मतलब दूसरे एस्ट्रोसेज में वो एक अलग टेबल होता है।
हाँ नहीं ये जो है ना बड़ा गजब का सॉफ्टवेयर है, सस्ता है और इतना बेस्ट है, और एक्यूरेसी इसकी इतनी अच्छी, जिसको मेरे को तो उसकी कह ले लत लग चुकी है, ठीक है।
अच्छा अच्छा।
लेकिन बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है इस।
चार्जेस है ना इसके सर?
हाँ जी।
चार्जेस लगते हैं ना इसके तो?
एक साल का सोलह सौ पचास है मैडम।
हाँ।
एक साल का सोलह सौ पचास रुपये मायने ही नहीं रखता है। ठीक है, आपका एक गुरु दक्षिणा में निकल जाएगा ये सब।
तो इस ये जो हाउसेस,
<laughs> ठीक है। हम्म, बताइए सर।
तो ये जो हाउसेस के आगे जो आपके वो लिखे हुए हैं प्लान, ये, ये है इस कोर्स में जो आप, आप
हाँ ये भी नेक्स्ट पार्ट है, हाँ ये भी देखिए। हाँ नहीं, इस कोर्स में नहीं है, देखिए इसमें नहीं है, क्योंकि ये सब फॉर्मूले सब एडवांस लेवल के हैं, मतलब प्रेडिक्शन को और अलग पॉइंट ऑफ, मतलब ये सारी चीजें स्क्रिप्ट में आती हैं। फिर मैंने अब कल भी कहा था कि जब मैं एडवांस स्टार्ट करता हूँ तो फिर मैं स्क्रिप्ट से ही स्टार्ट करता हूँ। क्यों? क्योंकि जैसे अभी आप मैरिज पढ़ेंगे, आप क्वेश्चन करेंगे सर टू से इलेवन, टू सेवन इलेवन तो दिख ही नहीं रहा, शादी हो गई। तो वो सारी चीजों का जवाब आपको कहाँ से मिलता है? एडवांस लेवल पे मिलता है। और कहाँ से मिलेगा ये देखिए, आप एक सिग्निफिकेटर आपको ब्रैकेट्स में भी दिख रहे हैं, दिख रहे हैं,
हाँ जी, हाँ जी, ये कस्प, कस्प, हाँ।
ठीक है। हाँ, इन सबको कैसे रीड करना है। फिर आप ये देख रहे हैं हाउस के सामने बहुत सारे प्लेनेट लिखे हैं, इसको हाउस सिग्निफिकेटर्स कहते हैं, इनको कैसे यूज करना है, ठीक है।
हम्म। हाँ जी, हाँ जी।
ये सारी चीजें स्टेप वाइज आगे आती है, ठीक है।
मतलब वो इस क्लास में नहीं है, वो आपके एडवांस बेसिक, ये जो भी आप क्लास कंडक्ट कर रहे हैं इसमें नहीं आएगा, इसका यूसेज
हाँ, ये बेसिक का पार्ट नहीं, हाँ बेसिक का पार्ट, ये बेसिक, हाँ
आगे आएगा। आगे मतलब एडवांस क्लास में जो ज्वाइन करेंगे उनको आप इसको सिखाएँगे।
हाँ ये एडवांस, हाँ एडवांस का पार्ट,
प्रैक्टिस हो जाएगा एडवांस में,
हाँ ये एडवांस का पार्ट है। हाँ
ओके, ये भी एडवांस का पार्ट है। और ये जो कौन से प्लेनेट किस किस सब कस्पल सब लॉर्ड के वो है, सिग्निफिकेटर है।
हाँ, कौन से प्लैनेट किस हाउस के सिग्निफिकेटर बने हुए हैं, उनको कैसे यूज करना है, ये सारी चीजें आगे की विषय।
हम्म।
मतलब प्रैक्टिस हो जाएगा एडवांस में सारा जो हम पढ़ेंगे अभी थ्योरी।
अच्छा ठीक है।
देखिए एडवांस is nothing, कुछ ऐसा टेक्निकल नहीं होता कि कुछ तीर कमान चलाना है, वही चीजें जैसे हमने O2 theory से समझा, ठीक है। अब हम आगे समझना चाहेंगे, जैसे अभी आपने क्वेश्चन किया था सर एस्पेक्ट को कंसीडर नहीं करेंगे क्या, कंजंक्शन को कंसीडर नहीं करेंगे, तो वैसे ही हाउस सिग्निफिकेटर है, मतलब फर्स्ट हाउस को सिग्निफाई करने वाले चार प्लैनेट बैठे हैं, उनका क्या रोल है, ठीक है। तो एक हाउस का रिजल्ट कौन-कौन दे सकता है, वो क्या है, एक हाउस का रिजल्ट देने वाला उसमें बैठा प्लैनेट है, एक हाउस का रिजल्ट देने वाला उस पे जो एस्पेक्ट डाल रहा है, ठीक है। एक हाउस का रिजल्ट देने वाला कौन सा प्लैनेट होगा जो उस हाउस को सिग्निफाई कर रहे हैं, ठीक है। तो इस वो जो एक्चुअल में एबीसीडी थ्योरी कहलाती है, वो एडवांस का पार्ट है, वो कैसे इंपैक्ट कर, जैसे हमने O2 theory पढ़ी ना, O2 theory से मैंने बताया कि ये जो प्लैनेट के सामने नंबर लिखे वो लिखे, वैसे ही एबीसीडी थ्योरी कहते हैं। अकॉर्डिंग टू एबीसीडी थ्योरी वो हाउस सिग्निफिकेटर आते हैं, और वो एबीसीडी जो है उसका सीक्वेंस है। ए का जो प्लैनेट होगा बहुत पावरफुल होगा, बी उससे वीक होगा, सी उससे वीक होगा, और वीकेस्ट जो होगा डी होगा।
अब उस प्लेनेट को कैसे यूज करना है, ये सब महादशाओं में कैसे कनेक्ट करना है उसको, और प्रेडिक्शन को कैसे फाइंड आउट करना है, ये सारी चीजें फिर एडवांस में आती है। एक साथ पढ़ेंगे तो इतना हौच पौच हो जाएगा कि ऐसा लगेगा क्या सीख रहा हूँ क्या नहीं सीख पाया। इसीलिए मैंने इसको से मैं नहीं नहीं मैं आपके क्वेरी का जवाब दे रहा हूँ।
नहीं मैं नहीं प, मैं पता कर, मैं पूछ पूछ रहा था कि भाई क्या क्या इस कोर्स में है।
नहीं नहीं, हाँ नहीं, मैं भी अपना उद्देश्य बता रहा हूँ, इसीलिए मैंने इसको दो हिस्सों में बांट के रखा है।
हाँ हाँ ठीक है। अच्छा ठीक है।
हाँ, क्या होता है जब आप, हाँ, एक एक अपन एबीसीडी सीख जाते हैं तो फिर अपन उसके सेंटेंस बनाना सीखते हैं, अल्फाबेट बनाना सीखते हैं, ये सब सीखते हैं।
एक लास्ट
तो वैसे ही मैंने उसको दो हिस्सों में बांट रखा है। बताइए।
ओके, अब लास्ट एक रिक्वेस्ट है, वो जो स्क्रिप्ट बनाना सिखाया था आपने, एग्जांपल दिया था, वो रा, एक राहु केतु का एग्जांपल और दे दीजिए उसके लिए।
हाँ हाँ हाँ। राहु केतु का मतलब स्क्रिप्ट।
स्क्रिप्ट जो ऐसे एक, एक प्लेनेट लेके आपने स्क्रिप्ट बनाया था ना पिछले क्लास में।
हाँ हाँ हाँ, वो तो हाउस की स्क्रिप्ट होती है ना, तो हाउस में यदि राहु केतु आ जाएँगे तो राहु केतु के सिग्निफिकेटर बन जाएँगे। या आप नंबर पूछना चाह रहे हैं?
हाँ, राहु केतु, राहु केतु का सिग्निफिकेटर अगर मान लीजिए राहु, हाँ वो एक एग्जांपल वो भी दे दीजिए ताकि वो क्लियर हो जाए,
अच्छा, राहु केतु प्लेनेट के नंबर्स कैसे निकालना है। अच्छा समझ गए समझ गए, चलिए चलिए। ये अच्छा क्वेश्चन है आपका, ये अच्छा क्वेश्चन।
क्योंकि उसमें वो हाउस का ओनर नहीं है ना, तो उसको तो।
हाँ नहीं नहीं, मैं समझ गया समझ गया, आपकी बात समझ गया। चलिए।
नमस्कार सर।
नमस्ते मैडम। स्क्रीन नजर आ रहा है ना?
सर इस सॉफ्टवेयर का अयनांशा कौन सा यूज हो रहा है?
हाँ, ये केपी न्यू आयनांसा।
Thank you sir.
ये देखिए, ये लिखा हुआ, ये दिख रहा है सेंटर में देखिए, ये सेंटर में, साउथ इंडियन कुंडली के सेंटर में देखिए, दिखा है केपी न्यू आयनांसा।
जी सर जी।
चलिए।
सर मेरा एक क्वेश्चन है, तो आज आप इवेंट कौन सा ले रहे हैं, शायद उसी में कवर हो जाएगा।
हम्म। नहीं वो एक अलग चीज है, बता देता हूँ, ज्यादा देर थोड़ी लगनी, टू थ्योरी है, कोई दिक्कत नहीं।
अ, सर वो ओके, आप चाहे तो मैं क्लास के एंड में पूछ लूँगी सर।
हम्म, क्या क्वेश्चन है कोई?
हाँ जी।
कल से रिलेटेड है कि नया है?
कल से।
हाँ कल से रिलेटेड है तो पूछ, पहले ये सर का जवाब दे दूँ मैं, फिर उसके बाद है ना।
ओ, ओके ओके।
और वो एक वीडियो वाली प्रॉब्लम किसने लिखी थी? किसी ने लिखा था ना वीडियो से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम?
आपने जिन्होंने क्वेश्चन किया उन्हीं का क्वेश्चन था वो। उन्होंने ही मतलब रिक्वेस्ट किया था।
अच्छा सर का, हाँ वो आज से वो प्रॉब्लम होगी नहीं क्योंकि आज से स्लाइड का सिस्टम ही खत्म, अब सीधे प्रैक्टिकल अपन, ठीक है। चलिए।
मरकरी, वीनस, सन, यहाँ है राहु, यहाँ है मार्स। देखिए राहु के सिग्निफिकेंट ये बहुत ही मतलब कह सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सर ने जो उठाया है। बहुत सारे सॉफ्टवेयर ऐसे हैं जो राहु केतु के जबरदस्त सिग्निफिकेटर लिख देते हैं। जबरदस्त इन द सेंस आपके पास बारह नंबर है, पता चल रहा है आपके पास राहु के सिग्निफिकेटर में आठ से दस नंबर आ रहे हैं, अब क्या प्रिडिक्शन करेंगे? समझ रहे हैं मेरी बात को? आठ से दस नंबरों, बारह नंबरों में से वो क्या करते हैं, सात आठ लिख देते हैं, अब कैसी प्रिडिक्शन निकालेंगे? ठीक है, होरोसॉफ्ट करके है, उसमें देखिएगा आप राहु केतु के बहुत सारे सिग्निफिकेटर आते हैं।
तो जहाँ बैठेगा वहां का अगर देखें तो?
वो कुछ नहीं, वही ओ टू थ्योरी निकाल रहा हूँ मैं आपको, वही ओ टू। देखिए यहाँ राहु लिखा हुआ है थ्री, इलेवन और टेन। ठीक है, चलिए अब अपन आते हैं मेन स्क्रीन।
तो जो मुझे पानी की बॉटल दो दे।
चलिए देखिए, सबसे पहले देखिए राहु कहाँ बैठा है?
इलेवन।
इलेवेंथ हाउस में बैठा है। ठीक है, अब राहु किसकी राशि में बैठा है?
सैटर्न।
Saturn.
सैटर्न। अब ओ टू थ्योरी आप सैटर्न पे लगाएंगे, किस पे लगाएंगे? सैटर्न। तो फिर ओ टू थ्योरी लगाएंगे तो ओ वन और ओ टू। ओ वन क्या होता है कि सैटर्न कहाँ बैठा है, सैटर्न कहाँ बैठा है?
थर्ड हाउस में।
One two three. Saturn की दो राशियां होती है, टेन नंबर इलेवन नंबर। ठीक है, यह है टेन नंबर और यह है इलेवन नंबर। इत्तेफाक से वो हाउसेस भी क्या है, टेन एंड इलेवन। ये चीज समझ में आई?
जी।
सबसे पहले आप देखेंगे कि वो
हाँ।
Yes sir.
राहु कहाँ बैठा है, तो राहु कहाँ बैठा है? इलेवेंथ हाउस में। ठीक है, तो टोटल सिग्निफिकेशन आया इलेवन, थ्री, टेन और इलेवन।
इलेवेंथ हाउस।
तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, थ्री इलेवन टेन। अब राहु का स्टार लॉर्ड भी देख लेंगे, ठीक है। जैसे इसी कुंडली में, क्योंकि ये जो नंबर लिखे होते हैं मैंने आपको बताया इसमें किसके नंबर इंक्लूडेड होते हैं, स्टार लॉर्ड के। अब यहाँ पे देखिए ये राहु है और राहु का स्टार लॉर्ड कौन है,
सैटर्न।
सैटर्न। तो इसमें किसके नंबर भी इंक्लूडेड होंगे, सैटर्न। यही तो खासियत है इस, मतलब खूबी कह लीजिए इस किसकी, केपी स्टार वन की। आपको स्टार मतलब ऐसा नहीं कि सैटर्न को एग्जामिन कर रहे हैं तो सैटर्न की स्क्रिप्ट बनानी पड़ेगी, आपको ज्यादा जरूरत नहीं, सीधे सैटर्न के सामने लिखे नंबरों को आप एग्जामिन कर लीजिए। क्यों? क्योंकि उस नंबर में उस प्लेनेट के भी नंबर है, उसके स्टार लॉर्ड के भी नंबर है, ठीक है। अब देखिए राहु का स्टार लॉर्ड सैटर्न है तो नंबर रिपीट हो जाएंगे सैटर्न के, तो राहु के सिग्निफिकेशन आ गए थ्री इलेवन टेन, ठीक है।
तो ये बाई चांस कोइंसिडेंस की बात है, अगर बाई चांस वीनस है स्टार लॉर्ड तो वीनस के नंबर्स आ जाएंगे।
हाँ वीनस के आ जाएंगे। जैसे आप यहाँ पर राहु बदल देते हैं अपन, चलो तो राहु यहाँ बैठा देते हैं, ठीक है, केतु यहाँ आ जाएगा। अब हाँ, अब देखिए सबसे पहले राहु बैठा कहाँ है,
मंगल के साथ सारे हाउस और
First house,
देखिए ओ वन और ओ टू Rahu पे लगाइए पहले।
First Mars
राहु बैठा कहाँ है, फर्स्ट हाउस में।
First house.
Second जो होता है उसकी राशि के लिए होता है, तो राहु की कोई राशि नहीं होती, ठीक है। सबसे पहले राहु पे लगाएंगे। अब ये देखेंगे कि राहु किसकी राशि में बैठा है, तो राहु किसकी राशि में है, मार्स की राशि।
मार्स।
Mars.
अब ये जो थ्योरी है ओ वन और ओ टू किस पे लग जाएगी, मार्स पे। अब देखिए मार्स कहाँ बैठा है,
Mars पे। ट्वेल्थ हाउस में।
हाँ सॉरी ट्वेल्थ में बैठा है।
Twelfth.
Mars की दो राशियां होती है, वन नंबर और एट नंबर।
एट नंबर
तो वन नंबर कहाँ पर है, फर्स्ट हाउस में है, और एट नंबर कहाँ पर है।
लग्न हाँ।
first house,
eighth में।
तो अब राहु के सिग्निफिकेटर क्या बन जाएंगे, one twelve eight, है ना।
eighth house,
ट्वेल्व एट।
अब इसका स्टार लॉर्ड देख लीजिए, जो भी प्लेनेट बना उसको इसमें ऐड ऑन कर दीजिए।
बोल रहा हूँ कि पहले जीके में छोड़ देगा तो क्या उल्टा पड़ेगा क्या मुझे?
और संतोष मैडम म्यूट कर लीजिए।
Sorry sir, sorry sir, sorry sir.
Rahu के नंबर आ गए वन ट्वेल्व एट। अब इसमें आप राहु का स्टार लॉर्ड जो भी प्लेनेट बना हुआ उसके नंबर को ऐड कर दीजिए, और अरेंज कैसे करना है आपको पता है। तो ऐसे राहु और केतु के नंबर निकाले। सेम केतु का भी वही फंडा है, जैसे यहां पर हम देखेंगे केतु किस कहां पर बैठा है सबसे पहले, या तो ओ वन लगेगा ओ टू लगेगा ही नहीं, ठीक है।
first,
केतु बैठा कहां पर है, सेवेंथ हाउस।
Seven.
Seven.
seventh house,
Ketu किसकी राशि में, वीनस की राशि में।
Venus.
Venus,
अब आपको वीनस पे ओ वन ओ टू लगाना है। वीनस की प्लेसमेंट कहां पे है, नाइन्थ हाउस में।
Ninth
Venus की राशि कहाँ है, सेकेंड हाउस।
ninth house,
और
सेकंड हाउस सेवन।
तो इसका Significator बन जाएगा टू नाइन सेवन।
Second and seven.
सेवन।
Seven.
अब इसका स्टार लॉर्ड देखना, ध्यान रखना, इसका मत देख लेना, ये तो इसका डिस्पोजिटर है, ठीक है।
अ, स-
केतु का स्टार लॉर्ड देख लेंगे, उस पर भी ओ वन ओ टू लगा देंगे तो फाइनल नंबर आपके सामने आ जाएंगे। किसके? केतु के। बस आस्पेक्ट पे नहीं जाना है, कंजंक्शन पे नहीं जाना है, ठीक है। वो एक्चुअल में कई के, हाँ, कई कई सॉफ्टवेयर में बहुत सारे जो नंबर लिखे रहते हैं ना, वही होता है।
सर अ,
अब इसके बाद वो क्या करते हैं, कंजंक्शन ले लेते हैं और आस्पेक्ट ले लेते हैं, फिर वो पौच पौच हो जाता है। हाँ बताइए।
सर मार्स जहाँ बैठा है वो नंबर नहीं लेना है, क्योंकि मार्स की राशि तो वो ट्वेल्व आ जाएगा ना फिर।
हाँ लेना है ना, ये है ना ट्वेल्व, ये लिखा ना ट्वेल्व लिखा, ट्वेल्व हाउस।
नहीं, राहु राहु फर्स्ट हाउस में बैठा है तो वन है ना ये।
अच्छा ये वाले के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। हाँ हाँ
हाँ, वो- ये वाले के अकॉर्डिंग राहु फर्स्ट हाउस में बैठा है और मार्स की राशि में बैठा है, तो मार्स के राशि जो है वन एट है और मार्स बैठा है ट्वेल्थ में, तो ट्वेल्थ लेना नहीं है क्या, ट्वेल्थ हाउस?
हाँ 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 ट्वेल्थ लेना है।
लेना है ना।
हाँ सॉरी सॉरी छूट गया ये ये ट्वेल्व आ गया होगा इसलिए मैंने नहीं लिखा होगा, ठीक है।
अच्छा ठीक है, ठीक है,
हाँ, वन एट ट्वेल्व।
लेना है, लेना है, बिल्कुल लेना है ना।
ओके ओके,
राहु पे O2 में केवल O1 लग पाता है, O2 नहीं लग पाता, ठीक है। वैसे ही फट से उसका आप डिस्पोजिटर देख लीजिए, इस पे O1 O2 तो लग नहीं लगना है, ठीक है।
हुआ सर O
हाँ एक स्टेप
ठीक है, ठीक,
one O two?
बढ़ गया इसमें, बस इतना और कुछ नहीं, ठीक है।
ठीक है। और एस्पेक्ट कंजंक्शन हम ले नहीं रहे, ठीक है,
हाँ आस्पेक्ट ऑफ कंजंक्शन नहीं ले रहे हैं, लेंगे तो राहु सबको लपेट लेगा, ठीक है।
जो कि जो कि अ, वो हॉरोसॉफ्ट में वो भी जुड़ा होता है, इसलिए सर,
और सॉफ्ट में वो सब जोड़ा होता है, इसलिए इतने सारे नंबर आते हैं वहां।
इसलिए सारे नंबर आ जाते हैं।
कैसे प्रेडिक्शन करोगे जब आपके पास बारह में से दस नंबर आपकी स्क्रिप्ट में आ जाएंगे, क्या प्रेडिक्शन करोगे आप, ठीक है। और प्रेडिक्शन वो क्या चाह रहा है, स्ट्रॉन्गेस्ट प्रेडिक्शन चाह रहा है। जैसे जैसे हम नंबरों में, मैंने आपको कल भी बताया था, पीछे जाते जाएंगे वो वीकेस्ट होते जाएंगे, ठीक है।
सर ओ वन और टू का फुल फॉर्म क्या हुआ?
कल बताया था ना, ऑक्यूपाइड और ऑक्यूपेंसी। ऑक्यूपाइड मतलब जहां वो कुंडली मार के बैठा है, ठीक है। ऑक्यूपेंसी मतलब उसकी जहां पर राशियां हैं,
और जो हाँ समझ गए।
ठीक है।
सर अ,
चलिए, हाँ
सर मेरा एक इसमें कंफ्यूज इसी में राहु केतु में ही, हाँ बोलिए आप, पहले वो बोल रहे थे जो।
हाँ हाँ बताइए। हम्म बताइए बताइए, हो गया उनका, हो गया।
हाँ अच्छा अच्छा।
नहीं सर, पूछना था, जो बात हॉरोसॉफ्ट की नहीं है, बात ये है कि कृष्णमूर्ति जी ने क्या बोला हुआ है उन्होंने अपने बुक में कि कंजंक्शन एस्पेक्ट लेना है नहीं लेना है।
हम्म पूछिए। लेना है ना, मैं तो बता,
हॉरोसॉफ्ट वालों हॉरोसॉफ्ट वालों ने तो ले रखा है।
देखिए आप हाउस के सिग्निफिकेटर जब निकाल रहे हैं, ठीक है, यदि आप किसी प्लैनेट के सिग्निफिकेटर निकाल रहे हैं तो आपको केवल O1 और O2 level तक ही जाना है, क्योंकि O1 और O2 में आप ए बी सी डी चार लेवल पे हैं, ठीक है। आपके लिए इतना ही सफिशिएंट है। आपको कंसीडर कहां करना है एस्पेक्ट ऑफ कंजंक्शन, जब आप किसी इवेंट के रिजल्ट को उसके महादशा से कनेक्ट करेंगे।
ठीक है, ट्रांजिट से कनेक्ट करेंगे, तब इन सब चीजों पे आपको विचार करना है। लेकिन जब आप उसके सिग्निफिकेटर या नंबरों को देख रहे हैं तब आपको इसमें नहीं जाना है। बात समझ में आई मेरी?
अच्छा जी।
हाँ, जब आप इनके नंबरों को कंसीडर कर रहे हैं तो आपको ओ वन ओ टू तक ही रहना है। ठीक है,
ओके।
बताइए मैडम।
हाँ जी अ, सर, प्लैनेट राहु कौन सी राशि में है ये तो हम रा, राशि चार्ट से देखेंगे ना, भाव चलित से नहीं देखेंगे।
हम्म, हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, कोई भी प्लेनेट किस राशि में बैठा है उसको हम राशि चार्ट से ही देखेंगे।
तो मतलब राहु की जब हम सिग्निफिकेशन लिखेंगे तो जरूरी नहीं कि जैसे वो अभी हमने यहाँ पे सैटर्न लिया, हो सकता है राशि चार्ट में वो सैटर्न।
ये तो मैंने आपको टेक्निक बताई, ठीक है, देखना वैसे ही अब, है ना।
अच्छा अच्छा, ओके। जी, ओके, thank you sir.
ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक है। हमेशा ध्यान रखें किसी भी प्लेनेट की यदि राशि पता करना है तो हमेशा लग्न चार्ट देखेंगे, ठीक है। उसके हाउस को पता करना है तो कस्पल चार्ट देखेंगे, ठीक है। वो मैंने एक ही चार्ट में सारी चीजें बता दी, ठीक है, लेकिन नियम कानून फिक्स है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं है, ठीक है। चलिए, हाँ
और सर मेरा दू, दूसरा क्वेश्चन ये था कि जैसे कि कल हमने वो जो आम वाली आपने स्टोरी बताई थी, तो मान लीजिए शादी का ही क्वेश्चन लेते हैं कि प्लैनेट में आपको टू सेवन इलेवन मिल गया, लेकिन नक्षत्र लॉर्ड और सब लॉर्ड पे कुछ भी नहीं मिला, कोई रैंडम नंबर मान लीजिए थ्री मिल गया या जो भी मैटर नहीं करता है वो नंबर मिल गया, तो इसका मतलब क्या हुआ?
हाँ हाँ, हम्म हम्म हम्म, कहाँ, क्या बोल रहे हो आप, कहाँ पे मिल गया?
जैसे आपने सेवेंथ कस्पल सब लॉर्ड देखा मैरिज के लिए, और प्लैनेट लेवल पे हमें टू सेवन इलेवन मिल गए, लेकिन नक्षत्र लॉर्ड लेवल पे हमें मान लीजिए कोई भी नंबर मिल गया जो शादी से कनेक्टेड नहीं है, लेट अस से आप आप बताइए कोई भी, और सब लॉर्ड पे भी, हाँ, और सब लॉर्ड लेवल पे भी हमें कुछ भी दो सात ग्यारह में से नहीं मिला, तो इसका मतलब क्या हुआ?
हम्म हम्म, समझ गया, ठीक ठीक, हाँ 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 हाँ, हम्म, समझ गया समझ गया। फाइव आ गया, एट आ गया, ट्वेल्व आ गया, हाँ हाँ। <laughs> इसका तो बहुत सारा मतलब है, लेकिन अब उसमें बहुत सारे फॉर्मूले लगेंगे, ठीक है, वो सब आगे की चीजें हैं, ठीक है।
ओके। और दूसरी चीज इसी क्वेश्चन में, दूसरी चीज आपको प्लैनेट और नक्षत्र लेवल पे कुछ भी नंबर मिल गए जो कि आप,
हाँ। एक सेकंड एक सेकंड रुकिए, अ, आपने जो क्वेश्चन किया है उससे रिलेटेड कल स्क्रिप्ट में एक चीज छूट गई थी।
जी।
देखिए आप लोग क्वेश्चन करिएगा, जैसे अभी सर ने किया तो एक चीज में जो भूल गया था मैंने आपको बताया राहु केतु, अभी जैसे मैडम ने क्वेश्चन किया है, कल मैं आपको स्क्रिप्ट पढ़ा रहा था कस्पल सब लॉर्ड, स्टार लॉर्ड और सब लॉर्ड, ठीक है। अब मान लीजिए हम मैरिज ही देख रहे हैं तो मैरिज का प्रॉमिस होता है टू सेवन इलेवन, ठीक है। अब आपने देखा कि यहाँ जो नंबर आ रहा है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आ रहा है सिक्स ट्वेल्व, अच्छा अच्छा सॉरी शेयर नहीं किया,
सर आपकी स्क्रीन नहीं आ रही।
पढ़ाते पढ़ाते क्या होता है, कभी कभी कोई चीज छूट जाती है, कभी कभी कोई चीज नहीं आ जाती है। देखिए मैं आपको ये बता रहा था कि ए, जैसे हम मैरिज के एग्जांपल को स्क्रिप्ट में डिस्कस कर रहे थे, हमने बोला यहाँ पर ये आ रहा है, ठीक है, सेवन नहीं ले रहे, फोर ले लो, कुछ भी ले लो। टारगेट ये है कि ना तो टू आ रहा, ना तो सेवन आ रहा, ना ही इलेवन आ रहा। लेकिन हमेशा ध्यान रखें, यदि किसी प्रकार, मैंने आपको हमेशा कहा सब लॉर्ड is the hero, यदि वो इन तीनों नंबरों में से कोई भी नंबर लेकर बैठा है, मान लीजिए वो इलेवन ही लेकर बैठा है, ठीक है, बाकी दूसरे जो भी नंबर आ रहा है, तो ये इंडिकेट कर रहा है कि ये इवेंट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब दोनों में एब्सेंट है तो कैसे होगा, ये एडवांस का हिस्सा है, ठीक है। बेसिक का हिस्से में ये भी आता है कि यदि मान लीजिए आपको सबलॉर्ड लेवल पर आपके इवेंट से रिलेटेड कोई भी नंबर सपोर्ट में मिल रहा है, क्योंकि कल मैंने आपको एक चीज बताई थी कि स्टार लॉर्ड को यदि सबलॉर्ड का सपोर्ट मिल जाए तो वो इवेंट बहुत पक्का हो जाता है। तो यहाँ तो कोई नंबर नहीं है, लेकिन एक सपोर्टिंग नंबर है, डिजायर है, उस व्यक्ति की इतनी इच्छा है शादी करने की, पता चला शादी हो जाए, ठीक है। तो सबलॉर्ड यदि हाउस या इवेंट से रिलेटेड नंबरों को कैरी कर रहा है तो वो ये भी बता रहा है कि वो इवेंट हो जाएगा, ठीक है। तो इस चीज का भी आप विशेष ध्यान रखें। अब यहाँ भी एब्सेंट है, यहाँ भी एब्सेंट है, इसकी कहानी एडवांस में है, ठीक है। चलिए बताइए मैडम अगला।
सर ये इलेवन कहीं भी पोजीशन में रहने से भी कोई प्रॉब्लम ये नहीं होगा था?
हाँ देखिए, पोजीशन शुरू में आती तो स्ट्रांग है, लास्ट में आती तो वीक है, हाँ संभावना।
अच्छा। अच्छा।
अब यहाँ पर आ जाता है महादशा अंतर्दशा का रोल, ठीक है, कि इस इवेंट को महादशा अंतर्दशा कैसे सपोर्ट कर रही है। आपकी कुंडली में स्ट्रांग स्क्रिप्ट बनी हो, शादी ही नहीं होगी आपकी, महादशा अंतर्दशा का सपोर्ट नहीं मिलेगा तो, ठीक है। बहुत सारी चीजें हैं, अपन केवल स्क्रिप्ट देख के रिजल्ट नहीं निकालते, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
सर तो हाँ तो, तो सर वो जो आपने मेरा आधा क्वेश्चन तो ये बोल के आंसर कर दिया, जो मेरा first half of the question था कि सिर्फ प्लैनेट ही नंबर दे रहा है तो उसको बेसिक जो लेवल पे हम जो अभी पढ़ रहे हैं उसमें कैसे इंटरप्रेट करेंगे?
अ, हाँ अब हाँ क्या, कौन नंबर दे रहा है? प्लैनेट।
हाँ, प्लैनेट दे रहा है दो सात ग्यारह पर नीदर नक्षत्र
कौन सा planet? Star lord, sub lord?
Seventh cuspal सब लॉर्ड जो प्लैनेट है, सेवेंथ कस्पल,
हाँ नहीं, सीएसएल, सीएसएल से थोड़ी हम प्रॉमिस बताएँगे।
पर नक्षत्र लॉर्ड भी नहीं दे रहा और स्टार लॉर्ड भी कुछ नहीं दे रहा।
हाँ हाँ नहीं, सीएसएल से नहीं, सीएसएल से नहीं, हाँ
ओके, चाहे सी, चाहे सीएसएल दो सात ग्यारह तीनों दे रहा हो।
हाँ उससे नहीं, स्टार लॉर्ड सब लॉर्ड रिजल्ट है ना ये।
ओके जी जी
देखिए सब लॉर्ड टेस्ट ऑफ रिजल्ट है, मतलब कहीं ना कहीं उससे रिजल्ट कनेक्टेड है ना, रिजल्ट कनेक्टेड है, इसीलिए तो वो सपोर्ट कर रहा है उसको,
जी हम्म करेक्ट।
ठीक है। शादी नहीं होगी तो भी शादी का टेस्ट आएगा, मतलब शादी तक पहुँच सकते हैं आप, हो सकता है डाइवोर्स हो जाए, अंडरस्टैंड।
हम्म बट
इसीलिए स्टार लॉर्ड लेवल पे देखना है और सब लॉर्ड। ये अभी जो आप क्वेश्चन कर रहे थे ना कि ये दोनों में नहीं दिख रहा तो क्या करेंगे, तो जब हम एडवांस में पढ़ते हैं तब भी हम इन्हीं दोनों प्लेनेट को कंसीडर करते हैं, किसको, स्टार लॉर्ड को और सब लॉर्ड।
तो जी जी।
उस समय भी कस्पल सब लॉर्ड को कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है।
सो उसका कोई मतलब नहीं निकलता, चाहे सब लॉर्ड पूरा कॉम्बिनेशन ही लेकर क्यों ना बैठे।
क्यों नहीं निकलता है, अभी देखिए ना, पढ़ेंगे अभी कितना सारा मतलब निकलेगा। ठीक है, marriage पढ़ेंगे आज, ठीक है।
Okay sir, thank you.
चलिए,
Ji, thank you.
Okay. चलिए भाई, शादी जो है जीवन का सबसे बड़ा इवेंट है ना। शादी जो है वो जीवन का सबसे बड़ा इवेंट है, आप सभी जानते हैं। जीवन में हम दो चीजों पे सबसे ज्यादा पैसा खर्च करते हैं, एक है शादी और दूसरा घर।
नो सर।
घर है ना, हम सोचते हैं बहुत अच्छे से अच्छा घर हो हमारा, ठीक है, हम जीवन भर की जमा पूंजी उसमें लगा देते हैं।
हाँ।
और दूसरा इवेंट होता है शादी।
हाँ।
हर माँ बाप सोचता है मेरे बच्चे की शादी बहुत ग्रैंड हो, विशाल हो, अच्छी हो, ठीक है। उसके बाद कई चीजें हैं, लेकिन ये जीवन का सबसे बड़ा इवेंट माना जाता है, क्योंकि हमारा जीवन तय होता है, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है, तो इवेंट की शुरुआत में हमेशा मैरिज से करता हूँ, ठीक है। चलिए देखिए, चूंकि ये फर्स्ट इवेंट है तो हम सारी चीजों को समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। देखिए, फॉर्मूला हमेशा याद रखिए, किसी भी इवेंट को आप देख रहे हैं तो मेजर नंबर, ठीक है, मेजर नेगेशन, इस पे विशेष ध्यान रखें। मेजर नंबर मतलब उस इवेंट के लिए कौन-कौन से मेजर नंबर है रिक्वायर्ड, और मेजर नेगेशन उस इवेंट के लिए कौन प्रॉब्लमेटिक है, ठीक है। हमेशा किसी भी इवेंट को आप प्रेडिक्ट कर रहे हैं, किसी भी इवेंट की स्क्रिप्ट देख रहे हैं, आपका ध्यान यहां होना चाहिए, न्यूट्रल पे नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो डिस्टर्बेंस पैदा नहीं करेगा, ठीक है। नजर आपको यहीं रखनी, क्योंकि आप तो दो ही चीज चाहते हैं ना, या तो यस चाहते हैं या तो नो चाहते हैं। तो यस और नो में इन्हीं का रोल रहेगा, इसका तो कोई रोल ही नहीं रहेगा, ये न्यूट्रल है। यस और नो से मतलब है रिजल्ट, ठीक है। आप ये चाहते हैं तो शादी हो जाए, शादी हो जाए तो अच्छी हो, ठीक है। न्यूट्रल नंबरों से कोई मतलब नहीं। लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, आपकी मैरिज लाइफ पे कोई असर नहीं पड़ रहा है, इससे आपको कोई मतलब ही नहीं। आप बोलेंगे अरे तो नॉर्मल सी बात है। तो हर एक इवेंट में आपके दिमाग में जैसे ही इवेंट आए उसका मेजर नंबर और मेजर नेगेशन नंबर ध्यान में होना चाहिए। किसी भी स्क्रिप्ट को वाचने से पहले, किसी भी स्क्रिप्ट को पढ़ने से पहले आपके दिमाग में ये हमेशा सेट होना चाहिए कि मुझे दो ही जगह नजर रखनी है। वो मेजर नंबर कौन सा है जो इवेंट के लिए रिक्वायर्ड है, वो मेजर नंबर कौन सा है जो इस इवेंट के लिए प्रॉब्लमेटिक है, क्योंकि उसी बेस पे आपको फिर सबलॉट को डिफाइन करने में वही नंबर हेल्प करते हैं, ठीक है। जब हम सबलॉट टेस्ट ऑफ रिजल्ट देखते हैं ना, तो हम नेगेशन ही ढूंढते हैं। यदि नेगेशन नहीं आ रहा तो टेस्ट ऑफ रिजल्ट गुड है, यदि मेजर नेगेशंस को वो सपोर्ट कर रहा है तो टेस्ट ऑफ रिजल्ट में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। और असली मजा तो टेस्ट ऑफ रिजल्ट में ही है, ठीक है। कोई चीज हमें मिल जाए, आम मिल गया, खट्टा है, खा ही नहीं पा रहे। चलिए देखिए, मैरिज की यदि मैं बात करूं तो मेजर नंबर आपके दिमाग में आ जाएगा टू सेवन इलेवन, ठीक है, फाइव।
ठीक है, सिक्स टेन। देखिए हमेशा ध्यान रखिए आपके पास केवल बारह चॉइसेस हैं, वन से लेकर ट्वेल्व तक। इन नंबरों को देखने का दृष्टिकोण, point of view according to event रखें। क्यों? क्योंकि एक नंबर या एक हाउस बहुत सारी चीजों को सिग्निफाई करता है। ठीक है, जैसे मेरा एक पेटेंट एग्जांपल है, आप अपने आप को यहां पर रखिए। ठीक है, आप बहुत सारे लोगों से कनेक्टेड हैं। ठीक है, ये आपका बेटा है तो इसके लिए आप मां हैं, ये आपका पति है तो इसके लिए आप पत्नी है। ठीक है, ये आपकी पड़ोसन है तो ये आपको आंटी कहेगा या अंकल कहेगा। ठीक है, ये आपकी बहन है तो इसकी आप छोटी बहन या बड़ी बहन या भाई होंगे। आप आप ही हैं, लेकिन आपके सामने जो आ रहा है उसके अकॉर्डिंग आपकी भूमिकाएं बदल रही हैं या आपका नाम बदल रहा है। वैसे ही ये बारह नंबर आपको हर एक इवेंट में यूज करना है, लेकिन उन नंबरों को किस नजर से देखना है अकॉर्डिंग टू इवेंट। ये नहीं कि हमने दो नंबर के सारे सिग्निफिकेशन पढ़ रखे हैं तो वो सब हम एक ही इवेंट में लगा देंगे, नहीं। ठीक है, चलिए देखिए मैरिज के लिए सबसे अच्छे अच्छे नंबर जो हैं वो मैंने आपके सामने लिख दिया है। ठीक है, सेकंड नंबर को क्या कहते हैं? एडिशन इन फैमिली। ठीक है, एडिशन इन फैमिली। सात नंबर आपको मालूम है, मैरिज का सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट नंबर है। ठीक है, इसको एक्चुअल में कहते हैं लीगल स्पाउस। ठीक है, यही आपका कानूनी, जैसे आप किसी के साथ लिव इन में रह रहे हैं तो वो आपका लीगल स्पाउस नहीं है। ठीक है, इसलिए सात नंबर जो होता है वो मैरिज का बेसिक नंबर होता है। इलेवन नंबर आपको पता है, डिजायर फुलफिलमेंट होता है। ठीक है, प्लस क्या होता है? लीगल बॉन्डिंग। ठीक है, लीगली तौर पर दो व्यक्ति एक साथ रहने के लिए एलिजिबल है। क्लियर है? पांच नंबर किसका है?
हाँ।
लव एंड अफेक्शन का नंबर है।
ओके।
लव एंड अफेक्शन का नंबर है। ठीक है, छह नंबर क्या है? सेपरेशन है। What is six number? Separation. ध्यान रखना, सेपरेशन, अलगाव। ध्यान देखिए, इस नंबर को मैं बताना चाहूंगा, सेपरेशन डजंट मीन कि आप अलग अलग हो गए। सेपरेशन पॉजिटिव भी होता है, सेपरेशन नेगेटिव भी होता है। फॉर एग्जाम्पल, हस्बैंड वाइफ दोनों वर्किंग हैं, सुबह सुबह दोनों डिब्बा लेकर चले जाते हैं, रात को आते हैं। This is also a separation for day to day life. ठीक है, आपका पति जो है दुबई में काम करता है, छह महीने वहां रहता है, छह महीने, दिस इज ऑल्सो सेपरेशन। बात समझ में आ रही? आप लड़ाई झगड़ा करके अपनी माँ के पास रह रही हैं, दिस इज ऑल्सो सेपरेशन।
ठीक है, पति गुस्सा होके घर छोड़ के चला गया, this is also separation, but there is positivity and negativity. तो मैरिज के लिए छह नंबर बुरा है, बट उतना बुरा नहीं है। क्यों? क्योंकि ये सेपरेशन पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। वो आपको सब लॉर्ड बता देगा, दूसरा आपका क्लाइंट बता देगा, ठीक है, खुद ही बताएगा हमारा रोज लड़ाई झगड़े होते हैं, हम अलग हो गए। ठीक है, तो छह नंबर कैसे वर्क कर रहा है ये डिपेंड करता है, सामने वाला आपको बताएगा या आपको सब लॉर्ड बता देगा कि मैरिड लाइफ की स्क्रिप्ट कैसी है। ठीक है, डेंजर नंबर जो है वो ये नंबर है, क्योंकि this is the legal separation, क्योंकि इसका नेगेशन बना है, लीगल बॉन्डिंग का नेगेशन है, this is legal separation. तो शादी में सबसे खतरनाक नंबर जो है वो दस नंबर को माना गया, टेन नंबर। ठीक है, ये इसका कदापि मतलब नहीं कि ये डिजायर फुलफिलमेंट का नेगेशन है ना, डिजायर फुलफिलमेंट का नेगेशन नहीं है ये। ठीक है, ये नेगेशन है, लीगल सेपरेशन है, लीगल बॉन्डिंग ब्रेक होने का। क्लियर हो गया? आठ नंबर यहाँ पर आपको पता है ऑब्स्टेकल है। क्या है? ऑब्स्टेकल है, यहाँ है, हर जगह है, लेकिन इसको बोलते हैं रजिस्टर्ड। ठीक है, रजिस्टर्ड इन कोर्ट कह लो या डॉक्यूमेंटेशन कह लो। यदि कहीं पर आपको ये नंबर दिखता है तो सामने वाले व्यक्ति को आप कहेंगे कि आप अपनी मैरिज को रजिस्टर्ड जरूर कराएँ। ठीक है, कोर्ट में जाकर रजिस्टर्ड करा लें, मैरिज सर्टिफिकेट जरूर बनवा लें, वरना ये जो ऑब्स्टिकल है वो लड़ाई झगड़ों में आपके कन्वर्ट हो जाएगा। ये एक प्रकार की रेमेडी भी कह सकते हैं आप, क्योंकि केपी में रेमेडी क्या होती है, यूटिलाइजेशन ऑफ नंबर। ठीक है, आप नंबरों को यूटिलाइज करिए, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अब आपके दिमाग में सारी पिक्चर सेट हो जाना है कि हमें इन्हीं नंबरों से खेलना है। ठीक है, इन नंबरों के सिग्निफिकेटर आपको पता होना चाहिए, इन नंबरों की इंपॉर्टेंस पता होना चाहिए। एडिशन इन फैमिली कई प्रकार से होती है। आप किसी के साथ रह रहे हैं, लिव इन रिलेशन में, this is also addition in family. आप किसी को शादी करके अपने घर में ले आए, this is also an addition in family. आप जेल में चले गए, this is also addition in family. आप किसी नई नौकरी में चले गए, बहुत सारे नए लोगों के बीच में जाके घुस गए, this is also addition in new family. Family का कदापि मतलब नहीं कि आपके माता पिता जहाँ रहते, फैमिली मतलब एक ग्रुप एनवायरनमेंट। तो एडिशन इन फैमिली आप दिमाग में सेट कर लीजिए कि कहीं किसी ग्रुप में जाकर ऐड होने को एडिशन इन फैमिली कहते हैं। एक एनवायरनमेंट में जाके ऐड होना is addition in family. ठीक है, तो टू सेवन इलेवन ये मेजर नंबर हो गए, फाइव सिक्स टेन एट ये अदर नंबर हैं जो कि मैरिजेस में आपको ध्यान रखना है। इसी के अकॉर्डिंग हम सारी आगे की चीजें तय करेंगे। कल मैंने आपको बता दिया था ये एरो लगा है मतलब आपको स्टार लॉर्ड लेवल तक जाना है। ठीक है, स्टार लॉर्ड यदि वो नंबर दे रहा है तो वो इवेंट होगा या नहीं होगा, कैसा होगा, अच्छा होगा, खराब होगा, इसके लिए आपको सब लॉर्ड देखना है।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
सर अगर चार नंबर आए तो?
सर
हाँ आ रहे हैं, सब पे आएँगे। ठीक है, ये मेजर नंबर आप समझ गए, इन मेजर नंबर से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो बताइए, फिर आगे बढ़े।
सर
हाँ बताइए।
सर क्या ये वन नंबर वन मेजर नहीं है क्या फॉर डिवोर्स सेपरेशन?
नहीं आएँगे ना, अभी आएँगे, सारी चीजों पे आएँगे।
जैसे वो negation to addition to family तो नंबर वन हुआ ना।
हाँ हाँ है है, हाँ है, नंबर वन भी है, लेकिन वो न्यूट्रल की श्रेणी में है, उतना डेंजरस नहीं है। ठीक है, कैसे है वो हम आगे बताएँगे।
सर इसमें टेन क्यों
हम्म हम्म। क्या
टेन नंबर क्यों दिया आपने यहाँ पर?
टेन नंबर बताया ना, ग्यारह नंबर जो है एक लीगल बॉन्डिंग है, लीगल तौर पे दो व्यक्ति एक साथ रह सकते हैं। ठीक है, तो उसका निगेशन है दस नंबर, मतलब legal breakup.
हम्म।
What is divorce? Divorce ये थोड़ी कि आप दोनों गुस्सा होकर अलग अलग रहने लगे। डाइवोर्स कब होता है? जब आप कानूनी तौर पर एक दूसरे से आपको अलग किया जाता है, तभी वो डाइवोर्स कहलाता है। तो यही लीगल ब्रेकेज जो है टेन नंबर शो करता है। ठीक है, और लीगली एक दूसरे से बंधना आठ नंबर शो करता है। यदि आपने किसी चीज को रजिस्टर्ड करा ली कोर्ट में, that is eight number. ठीक है, और कोई क्वेश्चन है इन नंबरों से रिलेटेड आपका, या आगे बढ़े? पूछ लिया करो, सोचने की जरूरत नहीं।
तो जो पारंपरिक शादी होती है तो उसमें तो सर रजिस्ट्रेशन नहीं होता, फिर उसका कैसे देखेंगे?
हाँ हाँ। नहीं, आठ नंबर आया है मतलब प्रॉब्लम है, तो उस प्रॉब्लम की रेमेडी बता रहे हैं, आप यूटिलाइज कर लीजिए भाई, जाइए उसको रजिस्टर्ड करा लीजिए। आपने देखा है, मान लीजिए कोई शादी के पहले आ गया आपके पास, ठीक है, अब आप देख रहे हैं स्टार लॉर्ड लेवल पे एट आ रहा है और सब लॉर्ड लेवल पे भी एट आ रहा है, मतलब ये एट प्रॉब्लम करेगा ही करेगा, ये आपके दिमाग में सेट हो गया। क्यों? क्योंकि आपको पता चल गया सब लॉर्ड उसको सपोर्ट कर रहा है, तो ये लड़ाई झगड़े में कन्वर्ट हो जाएगा, तो आप उसको एक प्राइमरी रेमेडी बना।
हम्म, कर्मा अलाइनमेंट।
हाँ हाँ, कर्मा अलाइनमेंट क्या होता है? हाउस प्लेनेट का यूटिलाइजेशन होता है। ठीक है, केपी में होता है हाउसेस का यूटिलाइजेशन, नंबर का यूटिलाइजेशन। ठीक है, तो एट number को,
तो sir two seven two seven eleven जैसे नंबर आ रहे हैं उसके साथ में अगर एट नंबर आ रहा है तो रजिस्टर कराना जरूरी है।
हाँ वो रेमेडी हो गई एक प्रकार की, नंबरों को यूटिलाइज कर। देखिए एक Formula और होता है एस्ट्रोलॉजी में, कहा जाता है कि प्लेनेट आपको क्या देते हैं, रिजल्ट देते हैं नंबर्स के माध्यम से, सिग्निफिकेशन के नाम माध्यम से, है ना।
Okay sir.
तो वो ये कहते हैं कि हम आपको ये देंगे, ठीक है, आप या तो इसको ले लीजिए, मतलब इन नंबरों को आप या तो यूज कर लीजिए, या फिर हम आपको यूज करेंगे अपने हिसाब से। ठीक है, क्यों? क्योंकि दो नंबर है, आठ नंबर है, सात नंबर, इसके जमाने भर के सिग्निफिकेशन।
Yes.
लेकिन यदि मैंने आपसे कहा कि आप इसको यूज कर लीजिए, तो अभी आपके पास ऑप्शन है, ठीक है, आपने इसको यदि यूज नहीं किया तो प्लेनेट अपने हिसाब से यूज करेगा, तो उसको आपके प्रारब्ध पे डिपेंड करता है आपका प्रारब्ध कैसा है, उस हिसाब से आपको या तो कष्ट मिलेगा या तो कम कष्ट मिलेगा।
यस।
इसीलिए रेमेडी क्या बनाई गई कि प्लेनेट कह रहा है, सैटर्न कह रहा है कि मैं आपको टू सेवन एट दे रहा हूं, तो वो ये कह रहा है कि इन नंबरों को आपको पालन करके चलना है। यदि आप इन नंबरों का पालन करके चलेंगे, पालन इन the sense इनके सिग्निफिकेशन यूटिलाइज करके आप चल रहे हैं, तो मैं खुश रहूंगा। पत्नी की सारी बात सुनोगे तो आपको कष्ट वैसे ही नहीं होगा, नहीं सुनोगे तो there is a probability कि लड़ाई झगड़ा होगा। तो ये फॉर्मूला अधिकांश हस्बैंड लोग जानते हैं, that is utilisation. ठीक है, तो आप उन नंबरों को यूटिलाइज करके चलिए तो प्लेनेट प्रॉब्लम नहीं देगा।
तो
ठीक है, तो वही रेमेडी। चलिए,
तो तीनों में से एक भी नंबर आ जाएगा तो भी शादी हो जाएगी ना सर?
हाँ, ईदर एंड और हमेशा ध्यान रखें, टू सेवन इलेवन, ये ईदर एंड और, या या तो दो आ जाए, या तो सात आ जाए, या तो ग्यारह आ जाए, टू सेवन आ जाए, टू इलेवन आ जाए, इलेवन आ जाए, सेवन इलेवन आ जाए, सब ईदर एंड और होता है। ठीक है, कभी जरूरी नहीं कि तीनों नंबर आएंगे तो ही घटना घटित होगी, या जितने भी नंबर वहां पे बता रहे हैं, कहीं कहीं बस स्ट्रांगली होता है कि ये आना ही चाहिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, शादी कब होगी? जब सेवेंथ हाउस का cuspal sublord in the star lord क्या सिग्निफाई करेगा? टू सेवन इलेवन को सिग्निफाई करेगा, तो शादी हो जाएगी या इवेंट हो जाएगा। ठीक है, ये सिंपल सा फॉर्मूला है, कोई भी कृष्णमूर्ति पद्धति पढ़ाता तो इसी का उदाहरण देता, two seven eleven, two five eleven. ठीक है, तो ये सबसे पहले आपको हमेशा याद हो जाती है। तो शादी के केस को यदि हम स्टडी कर रहे हैं तो हमें ये देखना है कि सेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड क्या हमें टू सेवन इलेवन दे रहा है कि नहीं। Cuspal sublord in the star lord है ना, एरो का मतलब समझ जाइएगा, स्टार लॉर्ड तक जाना है। यदि cuspal sublord in the star lord two seven eleven signify कर रहा है, it means marriage हो जाएगी। What is two, what is seven, what is eleven आप जानते हैं। ठीक है, टू सेवन इलेवन। ठीक है, जो शादी होने जा रही है उसमें लव एंड अफेक्शन भी इंक्लूडेड होगा, होने वाले कपल्स के बीच में लव एंड अफेक्शन भी होगा। ठीक है, टू सेवन इलेवन, ठीक है, इसको कहते हैं लवलेस मैरिज। ठीक है, क्योंकि नेगेशन ऑफ फाइव है, लव एंड अफेक्शन का नेगेशन है। यदि आपको चार नंबर स्टार लॉर्ड लेवल पे, सब लॉर्ड लेवल पे दिख रहा है तो आपको एक इंडिकेशन मिल रहा है कि इन कपल के बीच में किसका अभाव होगा, लव एंड अफेक्शन का अभाव होगा। ठीक है, क्लियर है? टू सेवन इलेवन और ये आ गया एट, ये हो गई पक्की शादी। ठीक है, पक्की शादी करनी क्यों? क्योंकि आपने इसको कोर्ट में जाकर रजिस्टर्ड करा ली। ठीक है, कोर्ट में जाकर रजिस्टर्ड करा ली, this is called पक्की शादी या अरेंज्ड मैरिज। ठीक है, जो कि कोर्ट में रजिस्टर्ड है, इसलिए मैंने कहा इसको पहले यूटिलाइज कर लेना तो ये प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। ठीक है, अब सेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड ये दे रहा है जो सर अभी पूछ रहे थे, तो ये क्या है? नेगेशन ऑफ मैरिज, शादी नहीं होगी। This is negation of marriage. ये टू नंबर किस का नेगेशन क्या है? वन। सेवन का नेगेशन क्या है? सिक्स। इलेवन का नेगेशन क्या है? टेन। तो यदि वन सिक्स टेन आ रहे हैं तो शादी नहीं होगी। ठीक है, अब देखिए एक नंबर की मैं बात कर रहा था, सर ने भी जैसा प्रश्न किया था, एक नंबर का भी क्या होता है, जैसे मैंने अभी आपको बताया ना एट एंड ट्वेल्व ये बड़े डेंजरस नंबर हैं। ठीक है, ये लड़ाई झगड़े को शो करते हैं, बाकी इनके अलग सिग्निफिकेशन चलते रहते हैं। जैसे मैरिज में अलग सिग्निफिकेशन आपको बताया कि भाई इसको रजिस्टर्ड करा लीजिए। ठीक है, उसी प्रकार से वन नंबर होता है। What is one? One is self. ध्यान रखना हर एक इवेंट में जहां कहीं पर भी आपको वन नंबर दिखे तो वन नंबर is self, मतलब आपकी इन्वॉल्वमेंट आ गई। यदि ये शादी नहीं हो रही है तो इसके पीछे कहीं ना कहीं आप उसके कारण है। ठीक है, तो एक नंबर आप पता चला बोले मुझे तो शादी नहीं करनी, कई लोग होते हैं बिना रीजन के शादी ही नहीं करनी, शादी नहीं, कारण पूछो तो बताते ही नहीं। ठीक है, तो ये वन नंबर वहां पर एक्टिव होता है, हाईली एक्टिव होता है। किसी भी इवेंट में यदि एक नंबर आ जाए मतलब आपकी इन्वॉल्वमेंट सबसे ज्यादा है वहां पर। जैसे आप फाइनेंस पढ़ रहे हैं और यहाँ पर एक नंबर आ गया, तो ये मान के चलिए जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे आपके पास फाइनेंस आएगा ही नहीं। ठीक है, तो एक नंबर को इस प्रकार से पढ़ते हैं, इसलिए मैंने वहां पे उस सीरीज में नहीं लिखा था उसको। ठीक है, तो एक नंबर को हर एक इवेंट में ध्यान रखिए कि एक नवंबर ये, एक नंबर ये कह रहा है कि आप उसमें इन्वॉल्व्ड हैं। जब तक आप स्वयं अपना उसमें इंपैक्ट नहीं डालेंगे, इन्वॉल्व नहीं होंगे, इंटरेस्ट नहीं लेंगे, वो इवेंट होने से रहा। ठीक है, one number is also hard work. ठीक है, शादी के लिए आपको बहुत प्रयास करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। अब बोले कौन प्रयास करे, क्या करना, अकेले खुश है, वो एक नंबर एक्टिव हो गया, वो तो यही चाहता है। क्यों चाहता है, क्यों शादी करें? This is the negation of two, no addition in family. मैं नहीं चाहता कि मेरी फैमिली में कोई ऐड हो, मेरे जीवन में कोई आए, अपन तो अकेले खुश हैं। तो ये नेगेशन ऑफ टू बन गया। लेकिन इसको आप एक अलग प्रोस्पेक्ट में देखेंगे तो ये सेल्फ एक नंबर है। ये कह रहा था कि आप हार्डवर्क करिए, वो इवेंट हो जाएगा, वो टू में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन आपने मेहनत नहीं करी। ठीक है, फाइनेंस में आपने मेहनत नहीं करी, नहीं। आप जॉब का केस देख रहे हैं, वहां पर एक नंबर आ गया, आपके पास इंटरव्यू लेटर आ जाएगा, आप बोलेंगे अरे कौन जाता है, बड़ी नौकरी करेंगे, वो एक नंबर एक्टिव हो जाएगा।
ठीक है, उसने आपकी जॉब छुड़वा दी। अरे वो पुलिस में दरोगा की है, मैं तो आईपीएस बनूँगा, पता चला जीवन भर उसके बाद कहीं सर्विस ही नहीं लगी। तो एक नंबर का बहुत विशेष ध्यान रखना, ये भी बड़ा खतरनाक नंबर, क्योंकि हम इन्वॉल्व है ना, और हम मतलब चूजी हो जाते हैं, हम हमें तो अच्छे अच्छा चाहिए, ठीक है, वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। तो यदि सेवेंथ हाउस का cuspal sub lord in the star lord, if it is signifying two seven eleven, शादी हो जाएगी। टू सेवन इलेवन फाइव है, लव एंड अफेक्शन भी होगा कपल के बीच में। टू सेवन इलेवन विद फोर मतलब there is some problem related to love and affection, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। टू सेवन इलेवन एट ये पक्की शादी है ना, रजिस्टर्ड भी हो गई। वन सिक्स टेन is problematic है ना, negation in addition in family, negation of seven number, negation of legal bonding, ये प्रॉब्लमेटिक हो जाएँगे। तो इन नंबर, अब देखिए वन सिक्स टेन, अब इन नंबरों को मेजर नेगेशन में लेकर चलना है, ठीक है। मेजर नेगेशन में सबसे इंपॉर्टेंट नेगेशन क्या है? फर्स्ट नंबर पे ये है, सेकंड नंबर पे ये है, थर्ड नंबर पे ये है। ठीक है, मुझे शादी नहीं करना, थर्ड नंबर है, क्यों? माता जी ने कहा अब तू शादी नहीं करेगा तो मैं जान दे दूँगी, हाँ वो नहीं निकल लेते हैं, इसीलिए थर्ड नंबर पे वीकेस्ट है ना, वो इन्फ्लुएंस हो सकता है किसी भी चीज से, परिवर्तित भी हो सकता है, ठीक है। तो अब जब भी आप मैरिज की स्क्रिप्ट कहेंगे तो आप इन नंबरों पे ध्यान रखेंगे, सबसे ज्यादा इस पे, फिर इस पे, फिर इस पे, ठीक है। इन नंबरों की सबसे अधिक भूमिका कहाँ पर होगी? सब लॉर्ड लेवल पे। मान लीजिए स्टार लॉर्ड लेवल पे टू सेवन इलेवन आ रहा है, नीचे वन सिक्स टेन, ऐसा ना बंदा ही छोड़ दे अगले को, ठीक है, क्योंकि ये मॉडिफायर कह रहा है कहाँ फंसा है भाई तू, वन सिक्स टेन है तेरे।
थोड़ा मतलब बंदा शादी ही नहीं करे।
नहीं, स्टार लॉर्ड शादी करा देगा ना, शादी होगी नहीं होगी स्टार लॉर्ड, ये तो शादी के बाद है ना, सब लॉर्ड जो है शादी के बाद है, टेस्ट ऑफ रिजल्ट है ना, तो टेस्ट कब आएगा? जब रिजल्ट मिल जाएगा, मतलब शादी हो जाएगी, ठीक है। और शादी हो जाएगी कि नहीं होगी ये तो स्टार लॉर्ड बताएगा आपको। तो ये जो मेजर नेगेशन होते हैं इनको आपको स्टार लॉर्ड लेवल पे तो देखना ही देखना है, और सबसे ज्यादा ध्यान रखना है कहाँ पर? सब लॉर्ड लेवल पे, कि ये सब लॉर्ड लेवल पे बैठकर कहीं सपोर्ट तो नहीं कर रहे हैं। जैसे हमने स्टार लॉर्ड लिखा टू सेवन सिक्स, ठीक है, और सब लॉर्ड लिख दिया टू सिक्स टेन। अब देखिए यहाँ सपोर्ट मिल गया सिक्स को, गलती से यहाँ भी टेन है तो यहाँ सपोर्ट मिल गया इसको, लेकिन ये बचा के रखेगा, कहीं ना कहीं ये बचा के भी रखेगा, लेकिन पलड़ा किसका भारी है? इसका, तो शादी खतरे में ही है। अभी डाइवोर्स में कन्वर्ट होगी नहीं होगी ये आपके आगे का अध्ययन का विषय है, लेकिन आपको सब लॉर्ड ने बता दिया। इसीलिए मेजर नेगेशन यहाँ पर भी विशेष कंसीडर करना है आपको, क्योंकि यही तो है ना टेस्ट ऑफ रिजल्ट, रिजल्ट से मतलब ही नहीं हमको, टेस्ट ऑफ रिजल्ट से ही मतलब है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने आपको पहले ही बताया कि मेजर नंबर मेजर नेगेशन, उसके अलावा न्यूट्रल नंबरों पे ध्यान रखने की आवश्यकता ज्यादा नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब ये टॉपिक हो जाएगा तो आप इकट्ठा क्वेश्चन कर लीजिएगा, ठीक है। फ्लुएंसी बन गई है। अब देखिए, किसी ने पूछा कि सर मेरी शादी होगी कि नहीं, आपने सेवेंथ हाउस के कस्पल सबलॉर्ड को देख लिया, ठीक है। अब कोई शादीशुदा व्यक्ति आता है, ठीक है, और वो बोलता है कि मेरी मैरिज कैसी है देख के बताइए, तो कौन सा हाउस देखेंगे? Eleventh house. कौन सा देखेंगे? ये ध्यान रखिए। बिफोर मैरिज कोई व्यक्ति शादी की चर्चा करता है, कोई क्वेश्चन करता है, तो सेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड फिक्स है। लेकिन उसकी शादी हो गई है और वो वैवाहिक जीवन के बारे में जानना चाह रहा है। किसके बारे में? वैवाहिक जीवन के बारे में जानना चाह रहा है, उसकी डिजायर है। तो अब आपको इलेवेंथ हाउस के cuspal sublord in the star lord के नंबर्स को क्या करना पड़ेगा? एनालाइज करना पड़ेगा। और वही नंबरों पे ध्यान रखना है जो मैंने आपको शुरू में बताए। क्या ये नेगेशन के सपोर्ट में तो नहीं है? क्या ये आठ और बारह के सपोर्ट में तो नहीं है? क्या ये सिक्स टेन लेके तो नहीं चल रहे हैं? यदि वो टू सेवन इलेवन लेके चल रहे हैं तो अरे तुम्हारी मैरिड लाइफ तो बहुत अच्छी है, है ना। वो बोलेगा नहीं है, लेकिन बोलना स्क्रिप्ट तो बता रही है, तुम झूठ बोल रहे हो, ठीक है। आफ्टर मैरिज यदि हमारे वैवाहिक जीवन को एनालाइज करना है, आफ्टर मैरिज वैवाहिक जीवन को एनालाइज करना है, तो आपको इलेवेंथ हाउस देखना पड़ता है।
जैसे लोग पूछता है कि शादी मेरी कैसी चलेगी या आगे कैसा रहेगा, तो उसमें देखें।
हाँ हाँ, तो देखिए वो शादीशुदा नहीं है तब प्रश्न कर रहा है तो सेवेंथ हाउस किसका?
नहीं नहीं नहीं, शादी हो गई है, फिर भी लोग पूछता है ना कि कैसा रहेगा मेरा आगे।
हाँ तो इलेवेंथ हाउस। हाँ मान लीजिए नए कपल हैं, शादी हुई दो चार महीने हुए, ठीक है, उनको लगता है कि एस्ट्रोलॉजर भाई अच्छा आदमी है, सब बता देगा, तो आपके पास आएगा। वरना डॉक्टर और एस्ट्रोलॉजर के पास आपको पता है आदमी कब आता है, जब परेशान होता है, ये राहु की महादशा चलती है, ठीक है, तभी आएगा, नहीं तो आएगा ही नहीं। ठीक। तब आफ्टर मैरिज, मैरिज के वैवाहिक जीवन को देखना है तो इलेवेंथ हाउस के कस्पल सबलॉर्ड को एग्जामिन करना है, ठीक है। अब यही शादीशुदा व्यक्ति परेशान होकर आपके पास आया है और आपसे प्रश्न कर रहा है कि सर क्या मेरा डाइवोर्स हो जाएगा, तब भी आप इलेवेंथ हाउस को ही देखेंगे, ठीक है। ये आपको क्या दे दे, वन सिक्स टेन दे दे, तो आप कहेंगे कि आप खुशनसीब हैं, आपका डाइवोर्स हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है? इलेवेंथ हाउस की भूमिका को बताया। जैसे जब चाइल्ड बर्थ पढ़ते हैं ना, तब भी यहाँ पर इलेवेंथ हाउस की भूमिका आ जाती है, ठीक है। ध्यान नहीं जाता, हमारा ध्यान रहता seventh house, ninth house, ninth house मतलब सेकंड मैरिज, सेवेंथ हाउस मतलब मैरिज ही मैरिज, ठीक है। तो इलेवेंथ हाउस को कब एग्जामिन करना है ये आप ध्यान रखें। पहली कंडीशन, वो विवाहित है और जानना चाह रहा है मेरा वैवाहिक जीवन ठीक ठाक है कि लड़ाई झगड़े बहुत हो रहे हैं, क्या है जरा देखो, कोई संभावना नजर आ रही है। अब आप रेशो चेक करेंगे, आठ बारह का रेशो ज्यादा तो नहीं है, तो लड़ाई झगड़े चलते ही रहेंगे।
केवल आठ आ रहा है, केवल बारह आ रहा तो लड़ाई झगड़े तक ही सीमित रहेंगे। अब उसमें छह नंबर और दस नंबर भी आके जुड़ गया तो लड़ाई झगड़े कहाँ तक पहुँच जाएँगे, सेपरेशन तक पहुँच जाएँगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हम स्टेप वाइज कुंडली के स्क्रिप्ट में बढ़ते हैं आगे। तो ग्यारह नंबर का स्क्रिप्ट कब देखना है ये मैंने आपको बता दिया, क्लियर है। चलिए अब हम मैरिज के प्रकार में आते हैं। कई प्रकार की मैरिजेस होती हैं, उसको हम देखते हैं, ठीक है। लव मैरिज, लव मैरिज में आपको देखना है फिफ्थ हाउस का cuspal sublord in the star lord if it is signify two five seven eleven, है ना। टू फाइव इलेवन दे दे तो भी शादी हो जाएगी, ठीक है। टू सेवन इलेवन दे दे तो भी लव मैरिज हो जाएगी। ये सब शादी के नंबर है, ये लव का नंबर है, ठीक है। अब हाँ
आजकल सर ये सौ में से निन्यानवे नंबर ऐसे ही आते हैं क्वेश्चन।
हाँ, वो अब एटमॉस्फेयर वैसा है ना, हम अपनी चीजें पसंद की चाहते हैं। चलिए, लव मैरिज के लिए सबसे खतरनाक नंबर कौन सा होगा? फोर्थ हाउस या चार नंबर। क्यों? क्योंकि this is the major negation of love and affection, ठीक है। अब मान लीजिए इस क्लाइंट ने बोला सर मेरी लव मैरिज होगी कि नहीं, आपने बोला two seven eleven two five eleven आ रहा, शादी हो जाएगी, ठीक है। लेकिन आपको क्या है, मान लीजिए ये आ गया टू फोर इलेवन, अब क्या बोलेंगे, अब मैरिज होगी कि नहीं होगी? ये स्टार लॉर्ड दे रहा है, स्टार लॉर्ड दे रहा है भाई,
नहीं होगा। अच्छा हाँ हाँ।
इधर एंड और है ना,
हाँ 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 टू और इलेवन
इधर एंड और है, टू एंड इलेवन शादी हो जाएगी, लेकिन ये खतरा दिख रहा है यहाँ।
बट खतरा हाँ।
अब आप क्या करेंगे, धीरे से सब लॉट को देख लेंगे, ठीक है। यहाँ पर इसको सपोर्ट तो नहीं मिल रहा, मान लो यहाँ पे भी चार आ गया, तो ये लव मैरिज जाकर आगे क्या हो जाएगी, लवलेस हो जाएगी, प्रेम खत्म हो जाएगा, ठीक है। डेंजर फॉर लव मैरिज, ठीक है। चार number is danger for love marriage. यदि इसको दस नंबर का सपोर्ट मिल गया और छह नंबर का सपोर्ट मिल गया तो वो लव मैरिज क्या हो जाएगी, ब्रेक हो जाएगी, क्योंकि लव मैरिज है, मैरिज हो गई ना, और मैरिज हो गई तो छह और दस नंबर एक्टिव हो जाएँगे सेपरेशन करने के लिए, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन आपके सामने और बहुत आता है, सेकंड मैरिज।
सेकंड मैरिज का खूब आता है क्वेश्चन।
सेकंड मैरिज, देखिए सेकंड मैरिज के लिए आपको डुअल प्लैनेट देखना है, और सबसे खतरनाक डुअल प्लैनेट कौन सा है आपको पता है?
बुध।
मरकरी।
ठीक है, मैंने आपको बताया था सैटर्न और मरकरी पे विशेष नजर रखना। सैटर्न किसी भी इवेंट को डिले कर सकता है और मरकरी किसी भी इवेंट में डुअलिटी ला सकता है। ठीक है, तो जब भी दूसरी विवाह की बात आएगी तो आपका दिमाग चला जाना चाहिए कि स्क्रिप्ट में कहीं से मरकरी तो कनेक्ट नहीं हो रहा है, या कहीं से डुअल साइन या द्विस्वभाव राशियाँ तो कनेक्ट नहीं हो रही। कोई बताएगा डुअल राशियाँ कौन-कौन सी होती हैं?
तीन छः नौ बारह।
दो तो इसी की है, दो तो इसी की है, और कौन सी होती है?
नौ बारह तीन छह।
जुपिटर की होती है।
दो बृहस्पति के।
नौ बारह।
Jupiter and Mars.
हाँ, ये जो राशियाँ होती है, ये राशियाँ लिखी, हाउस नहीं लिखे ना, ये जो होती है डुअल राशियाँ होती है। कौन सी राशियाँ होती हैं? डुअल राशियाँ होती है। ठीक है, तो आपको इनमें से इन राशियों पर नजर रखनी है। ठीक है, केपी में इसको डुअलिटी में नहीं लेते, मैरिज में और किसमें, चाइल्ड बर्थ में। ठीक है, आपको तीन नौ बारह मतलब मिथुन राशि, धनु राशि और, अ, मीन राशि। ठीक है, मिथुन मतलब जेमिनी, सेजिटेरियस और पाइसेस, इनको एज अ डुअल लेकर चलना है और देखना है कि स्क्रिप्ट में कहीं कोई कनेक्शन डुअल राशि से तो नहीं बन रहा है, प्लस किससे तो नहीं बन रहा है, मरकरी। मैं आपको पृष्ठभूमि समझा रहा हूं, देखना क्या है वो अभी दो लाइन में बता दूँगा, लेकिन मैं आपको मोटो बता रहा हूँ, टारगेट बता रहा हूँ कि आपका टारगेट क्या रहेगा, आपको ढूंढना क्या है वहाँ पे। ठीक है, दाएँ बाएँ करके कहीं ये कनेक्शन सेट तो नहीं हो रहा है। यदि ये सेट हो रहा है तो there is a possibility for the duality या डुअल मैरिज या एक से अधिक विवाह। क्लियर है? तो आपके दिमाग में सेट हो जाए कि कभी भी कोई भी व्यक्ति यदि मेरे से मल्टीपल शादी की बात करने आया है या दूसरी शादी की बात करने आया तो सबसे पहले मैं उसके सेवेंथ हाउस की स्क्रिप्ट में ये सारी चीजें देखूँगी या देखूँगा कि ये कहीं कनेक्शन तो नहीं बन रहा है। यदि बन रहा है तो there is a possibility for duality या डुअल मैरिज या सेकेंड मैरिज या मल्टीपल मैरिज। ठीक है, वो कैसे देखना है अब हम आगे देखेंगे। ये हमेशा देखिए, मैंने ये मैरिज के पहले आपको मेजर नेगेशन मेजर नंबर बताया, इसीलिए किसी भी चीज को याद रखना है उसकी पृष्ठभूमि वो आपके दिमाग में होनी चाहिए। और केपी एक ऐसी पद्धति है जो आपको ये तो बता देती कि शुरू कहाँ से करना है। ठीक है, दूसरी पद्धतियों में हमें कभी-कभी समझ में नहीं आता शुरू कहाँ से करूँ मैं। ठीक है, तो यहाँ पर एक फायदा है कि आपको ये पता होता है कि मुझे शुरू कहाँ से करना है। क्लियर है?
चलिए अब आपको,
सर एक क्वेश्चन है, फर्स्ट मैरिज का क्वेश्चन है।
हाँ हाँ बताइए।
सर मान लीजिए लव चल रहा है दोनों में, वो पूछने आए हैं कि हमारी मैरिज होगी कि नहीं या ब्रेकअप हो जाएगा।
हाँ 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 हम्म हम्म
तो अगर टू सेवन इलेवन है तो तो मैरिज हो जाएगी।
हम्म हम्म।
ब्रेकअप देखने के लिए क्या नंबर्स देखने हैं?
देखिए ब्रेकअप का मतलब क्या है, शादी नहीं होगी।
हाँ ब्रेकअप।
ब्रेकअप तो वो तो अ, प्रेम का ब्रेकअप कह रहा है ना, शादी का थोड़ी कह रहा है।
हाँ, प्रेम का ब्रेकअप मतलब अभी तो लव लव चल रहा है।
हाँ, तो प्रेम का ब्रेकअप मैंने बताया ना, ये
Four four number.
इसको सपोर्ट मिल रहा है, इसको सपोर्ट मिल रहा है इसका, इसको सपोर्ट मिल रहा है इसका।
सिर्फ फोर? हाँ, ये छह आठ बारह का सपोर्ट होना चाहिए, तभी ब्रेक होगा।
हाँ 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 हाँ, तो ये सब ब्रेकअप की तरफ। हाँ, हमेशा किसी भी इवेंट में मेजर नेगेशन का सपोर्ट और मेजर नंबर का सपोर्ट देखिए।
इन इसमें सर ये छह चार छह आठ बारह में से कोई भी एक नंबर भी आ जाएगा तो भी गड़बड़ा जाएगा केस, है ना सर?
हम्म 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 हम्म। चलिए सेकंड मैरिज में आपको देखना है सेवेंथ हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का प्लैनेट। ध्यान रखिए, नहीं मैंने यहाँ एरो एरो कुछ नहीं बनाया
सॉरी सर, इसके अंदर मतलब मैं ये पूछ रहा था कि यदि लव ब्रेक होगा कि मैरिज ब्रेक होगी? यदि लव ब्रेक होगा तो मैरिज कहाँ से होगी?
है ना, वही वही तो मैं बताया ना, यदि शादी नहीं हो तो केवल फिफ्थ हाउस देख लीजिए आप, वो लव एंड अफेक्शन की बात करने आया।
तो अभी तो शादी ही नहीं हुआ है तो।
फिफ्थ हाउस यदि नेगेशंस को शो कर रहा है तो उसका लव तो ब्रेक होगा ही होगा ना।
हाँ मतलब ठीक, मतलब शादी की बात ही नहीं पहुंचेगी उसके पास।
हाँ शादी की,
मतलब वो आज वो तो ये पूछ रहा है कि मेरी मतलब कि लव चलेगा कि नहीं चलेगा आगे तक।
हाँ हाँ ब्रेकअप मतलब लव चलेगा कि नहीं, ठीक है।
ठीक।
हाँ, या लव लाइफ जो पूछता है सर वो भी इसी से देखेंगे।
हाँ इसके फोन सबसे ज्यादा आपके पास आते होंगे, ठीक है।
हाँ मत पूछिए, हम तो परेशान हो गए।
<laughs> चलिए सेवेंथ हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का प्लैनेट यदि किसी भी प्रकार से डुअलिटी से कनेक्शन करा ले, ध्यान रखना डुअलिटी से कैसे, कि सेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड प्लैनेट मान लो आपको मरकरी मिल गया, तो सेवेंथ हाउस का जो कस्पल सबलॉर्ड का प्लैनेट है वो ऑटोमेटिक डुअल हो गया। या सेवेंथ हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का प्लैनेट जो है वो जाके डुअल राशि में बैठ जाए, कहां पे बैठ जाए? डुअल राशि, मतलब जेमिनी, सेजिटेरियस और पाइसेस में जाकर बैठ जाए, तो भी इसका कनेक्शन किससे बन गया? डुअलिटी से बन गया। आपको कनेक्शन ढूंढना है डुअलिटी से। तो इसका पहला तरीका क्या है कि यदि सेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड का प्लैनेट मान लो ढूंढ रहे हैं और आपको मरकरी मिल गया, तो ये सबसे बड़ी डेंजर बात होती है। क्यों? क्योंकि ये डुअलिटी को शो कर रहा है। दूसरा, मान लीजिए आपको मरकरी नहीं मिला, मार्स मिला, लेकिन आपने देखा वो जो मार्स है वो थ्री नाइन ट्वेल्व नंबर की राशि, ध्यान रखिए राशि में जाकर बैठा है, तो सोर्स प्लेनेट आपका कहाँ बैठा है जाके? डुअलिटी में जाकर बैठा है, तो कहीं ना कहीं वो चीजों को डबल कर देगा। डबल मतलब समझ गए आप, ठीक है, मतलब ये शो कर रहा है कि Second marriage के योग हैं, ठीक है।
Yes sir.
अब ये डुअलिटी कई प्रकार से हो सकती है ना। अब आपने देखा, इतनी कहानी देख ली, अब आपने इसके बाद देखा स्टार लॉर्ड, यदि इसने क्या दे दिया, टू और इलेवन दे दिया, तो सेकंड मैरिज हो जाएगी। पहले आपको सेवेंथ हाउस के कस्पल सबलॉर्ड के प्लैनेट का कनेक्शन डुअलिटी से देखना। अब यहाँ पर सर ने जैसा पूछा था ना, अब, अब आप मान लीजिए यहाँ पर मार्स मिला, ठीक है, और सेवेंथ एस्पेक्ट किसकी आ रही है, मरकरी की आ रही, तो भी ये मार्स क्या है, डुअलिटी से कनेक्ट हो गया, ठीक है। ये सब आगे की चीज है, अब चूँकि प्रश्न आया था तो मैंने आपको बता दिया।
अच्छा, दृष्टि को भी कंसीडर करेंगे।
हाँ, अब ये सब आगे की चीजें हैं, लेकिन मैं बोल रहा हूँ कनेक्शन, तो कनेक्शन की जब बात होती है ना तो आप एनी how ढूंढेंगे, एनी how में ये सारी चीजें आ जाती हैं। मान लीजिए आपने देखा सेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड मार्स है, ना तो वो तीन में बैठा है, ना तो वो नौ में बैठा है, ना तो बारह में बैठा है, वो जाकर बैठा है मरकरी के साथ, और कितने डिग्री के डिफरेंस पे बैठा है, तीन डिग्री बीस मिनट। तो ये क्या बन गया, कंजंक्शन। तो भी ये जो सेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड है वो डुअलिटी से कनेक्ट हो गया। तो मैंने आपको इसीलिए पहले ही बता दिया था, आपका टारगेट है सेवेंथ हाउस के कस्पल सबलॉर्ड प्लैनेट को डुअलिटी से कनेक्शन को चेक करना, वो किस प्रकार से हो रहा है ये आप सारी विधियाँ लगा देंगे जितनी आप जानते हैं। तब जाकर ये शो हो रहा है कि there is a possibility for the second marriage. Okay, अब आगे आएँगे, स्टार लॉर्ड देखेंगे, यदि वो टू इलेवन दे रहा है तो सेकंड मैरिज हो जाएगी। समझ में आ गई बात? ये बहुत ज्यादा पूछे जाने वाला प्रश्न है, इसमें किसी को कोई डाउट है तो पूछ लीजिए। बाकी नंबर्स क्या है थोड़े बहुत मैं आगे और बता दूँगा।
सर मैं ये पूछ
सर नाइन्थ सीएसएल का कोई रोल नहीं है?
है नहीं, वो सब आगे बताऊँगा,
नाइन नाइन्थ सीएसएल का रोल नहीं है क्या?
बताऊँगा आगे बताऊँगा। इतने से रिलेटेड
अच्छा।
सर मैं ये
कोई चीज है, आपका कोई प्रश्न आएगा आगे आएगा सर।
हाँ सर मैं पूछना चाह रही थी कि सेवन सीएसएल राहु मान लो कोई प्लेनेट है वो डुअल साइन में बैठ गया और अ, बुध के राशि में बैठ गया और बृहस्पति, अगर बृहस्पति भी साथ में, आपने बोला था ना कंजंक्शन का।
हाँ हम्म, हाँ, बृहस्पति को भी कंसीडर करते हैं क्योंकि ये डुअल राशियों का मालिक है। ये जो है डुअल राशि है ना,
हाँ हाँ। हम्म
ठीक है, ये डुअल राशियों का मालिक है। तो यदि उस सेवेंथ हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का प्लेनेट का कनेक्शन किससे बन गया, मरकरी के अलावा जुपिटर से भी बन गया, तो भी वो डुअलिटी के कहीं ना कहीं प्रभाव में आ जाता है।
ठीक है,
हम्म।
तो भी कहीं ना कहीं वो स्क्रिप्ट जो है वो डुअलिटी के प्रभाव में आ गई, मतलब एक से अधिक मैरिज के प्रभाव में आ गई। ठीक है, ये भी देख सकते हैं आप। अब देखिए, अब मान लीजिए आपने देखा सेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड जो है वो मरकरी है, आपको मरकरी ही मिल गया। फिर आपने देखा कि ये जो मरकरी है वो तीन नंबर, नौ नंबर और बारह नंबर की राशि में भी जाकर बैठा है। ठीक है, इसके बाद आपने इसका स्टार लॉर्ड देखा, ठीक है, वो भी मरकरी आ गया।
श्योर हो गया।
क्या हुआ, वो भी मरकरी आ गया। फिर आपने देखा कि ये दे रहा है टू सेवन इलेवन। अब क्या होगा, चारों तरफ डुअलिटी। तो this is called multiple marriage, एक से अधिक शादियां। ये तो ऊपर सेकंड मैरिज की बात कर रहे थे, ये एक से अधिक शादियों की कुंडली है। ठीक है, चारों तरफ डुअलिटी ही डुअलिटी। ठीक है, तो ये व्यक्ति रोज शादी कर सकता है। ठीक है।
किशोर कुमार के कुंडली में होगा।
<laughs> ठीक है,
सर एक क्वेश्चन है।
हाँ हाँ बताइए।
सर सॉरी सर, मैं कुछ ज्यादा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ।
अरे नहीं नहीं पूछे, कोई दिक्कत नहीं।
अब ये दो किस्म दो किस्म का सेकंड मैरिज होता है। एक तो क्या है डिवोर्स हो गया है और एक हो गया कि भाई वो उन वाइफ या हस्बैंड की डेथ हो गई।
हाँ हाँ, वो आगे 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 बताऊंगा। हाँ हाँ, वो आगे अभी बता, अभी आगे बता दूंगा, मैं समझ गया आपकी फीलिंग, वो आगे आएगा। ठीक है,
हाँ, इस तरह के भी क्वेश्चन आते हैं।
मैरिज के हाँ इवेंट के बाद मैं लिखाऊंगा उसको। ठीक है, अभी हम जनरल क्वेश्चंस देख रहे हैं, वो तो कंडीशनल हो गए। चलिए, मल्टीपल मैरिज हो गई, सेकंड मैरिज हो गई। अब लिव इन रिलेशन, लिव, हाँ लिव इन रिलेशन, ठीक है, कौन सा हाउस देखेंगे?
ओहो। फिफ्थ।
हाँ फिफ्थ हाउस, प्यार मोहब्बत की बात है तो फिफ्थ हाउस, पाँच आठ ग्यारह। देखिए एक चीज और थोड़ा सा आ, समझ लीजिए। हाँ, ये जब ये इस टाइप की चीजें आती है ना, लव, लिव इन रिलेशनशिप, तो ये नंबर खतरनाक हो जाते हैं। This is the dangerous number. पांच आपको पता है, यहां पर एट नंबर है, दिस इज, ये क्या है, बेड प्लेजर है, ध्यान रखना है। और ये है सेक्सुअल रिलेशनशिप, सेक्सुअल ऑर्गन। तो ये दोनों चीजें आ गई, मतलब उन दोनों के बीच में फिजिकल रिलेशन है। ठीक है, तो इस टाइप के केसेस में इन नंबरों पर ध्यान रखें, पांच आठ बारह। ठीक है, ये हमारे सेक्स ऑर्गन होते हैं, ये हमारा बेड प्लेजर होता है। यदि ये दो नंबर दिख रहे हैं मतलब वो वहां पर कोई ना कोई फिजिकल रिलेशनशिप है, साथ रह रहे हैं लेकिन फिजिकल रिलेशनशिप है। तो ये नंबर पे भी जब इस टाइप के केसेस आए तो आपको, जैसा मैंने बोला ना मैरिज देख रहे हैं तो छह दस पे ध्यान रखें, ठीक है, आठ बारह लड़ाई झगड़ा पे ध्यान रखें। उसी प्रकार से जब ये लव मैरिज फलाना ढिमाका, लिव इन रिलेशनशिप, ब्रेकअप फलाना ये सब आए तो ये नंबरों पे आप विशेष ध्यान रखें। ठीक है,
हेलो सर,
हाँ बताइए।
लिव इन रिलेशन तो लव के बेस पे होता है, तो ये फिफ्थ सीएसएल को देखना है ना?
हाँ फिफ्थ फिफ्थ फिफ्थ।
पर अगर फिफ्थ सीएसएल को पाँच आठ बारह कह रहे हैं तो वो तो लव तो ब्रेक हो गया, फिर लिव इन तो होगा ही नहीं।
नहीं, लीगल भी है ना।
नहीं, पाँच आठ ग्यारह, पाँच आठ ग्यारह देखना है।
शादी के लिए
फिफ्थ हाउस का cuspal sub lord in the star lord यदि ये सिग्निफाई कर रहा है तो लिव इन रिलेशनशिप है।
नहीं नहीं, बाद में जो आपने पाँच आठ बारह भी बोला है ना।
ये स्क्रिप्ट में आने वाले नंबर, ये स्क्रिप्ट में आने वाले नंबर है।
ठीक है।
स्क्रिप्ट बड़ी सी होती है ना, तीन स्टेज की होती है, जिसमें सेकंड फर्स्ट सेकंड और थर्ड स्टेज होते हैं। ठीक है, अब मान लीजिए आपने सब लॉर्ड लेवल पे देखा पाँच आठ बारह, तो कह तो रहे हैं लिव इन रिलेशनशिप में, लेकिन ये फिजिकल रिलेशनशिप में भी पहले से है।
सर इसको इन
मान लीजिए आप शादी की स्क्रिप्ट देख रहे हैं और वहाँ पर कोई आया है और उसको यही डाउट है कि मेरा होने वाला स्पाउस जो है उसको लेके मैं कुछ डाउट हूँ, माता पिता ने ढूंढ तो दिया है, मैंने खुद चेक किया इसका बैकग्राउंड, ठीक है, तब आपको इन नंबरों पे ध्यान देने की आवश्यकता पड़ जाती है।
कोई जैसे पूछे कि मेरी पत्नी
कोई महिला आगे अपने हस्बैंड के बारे में पूछ रही है, ठीक है, मुझे ऐसा लगता है कि वही कोई सीक्रेट लाइफ जी रहा है।
हम्म हम्म।
सीक्रेट लाइफ कौन सा होता है?
यही पांच आठ बारह वाला।
सीक्रेट लाइफ के साथ आपको ये सब नंबर भी दिख रहे हैं। सीक्रेट लाइफ तो जी रहा है, साथ में मजे भी कर रहा है वो, ठीक है। तो मेरे कहने का उद्देश्य है कि जब इस टाइप के प्रश्न आए तो ये पाँच आठ बारह आपके दिमाग में नेगेटिव वे में कैसे आना चाहिए, वो ऐसे आना चाहिए।
पर सर आठ बारह लड़ाई झगड़ा भी देते हैं।
देखिए पाँच आठ बारह, हाँ वही मैं बता, पाँच आठ बारह का कदापि मतलब नहीं कि यही मतलब है, मैंने अभी आपको बताया, ठीक है, और एक फॉर्मूला भी बताया मैंने आपको, राव साहब का है, collect basic information, collect basic information.
तो सर क्वेश्चन,
Client आपको हिंट देगा, क्लाइंट आपको बताएगा, ठीक है, क्लाइंट आपको बोलेगा कि मैं परेशान हूँ इन सब चीजों को लेकर।
तो सर ये एक
हाँ,
एक ये अब्यूजिव रिलेशनशिप भी हो सकती है, रह तो रहे हैं साथ में लेकिन अब्यूजिव है क्योंकि आठ बारह साथ में आ रहे हैं, मार पिटाई लड़ाई झगड़ा होता रहता है उनमें।
हम्म, हम्म, हम्म। ये एट और बारह का सिग्निफिकेशन किस प्रकार से इंप्लीमेंट हो रहा है ये आपको उसके इंफॉर्मेशन के बेस पे एनालाइज करना है, ये नहीं कि जो आया उसको बोल दिया, ठीक है।
जी सर। Yes sir.
हमेशा आप देखिए भगवान नहीं है, डॉक्टर भी भगवान नहीं होता। एक डॉक्टर ने जीवन भर इलाज किया लेकिन उसके पास कभी ये पावर नहीं आया है कि वो मरते को जिंदा कर लेगा या जो मरने जा रहा है उसको बचा लेगा। और उसने अपनी लाइफ में न जाने कितने लोगों को ठीक किया, लेकिन जिसको उसने बचपन से ठीक किया है और वो जब बुढ़ापे में आता है तो वो उसको ठीक नहीं कर पाता, वो निकल लेता है बेचारा, उसमें डॉक्टर का दोष नहीं है, ठीक है।
हम्म हम्म,
तो आपको प्रिडिक्शन ये नहीं देना कि मैंने पाँच आठ बारह देख ली तो यही होगा, आप उससे बेसिक डाटा लेंगे, ठीक है। आप अपने क्लाइंट से या उससे जितना बात करेंगे उससे जितना इन्फॉर्मेशन लेंगे, आपको ये नंबर रिफ्लेक्टिव वे में नजर आएँगे, रिफ्लेक्ट होते हुए दिखेंगे, तब आप जो उसके सामने प्रेडिक्शन रखेंगे वो हाँ बोलेगा,
ये इलीगल रिलेशन में जो पूछेगा उसमें बहुत काम आएगा, है ना सर?
हाँ वो तो खुद ही बताएगा मैं परेशान हूँ और ऐसा वैसा, ठीक है। चलिए सब हो गया। अब भैया लेट मैरिज, देर से शादी। यदि सेवेंथ हाउस का कस्पल सब लॉर्ड, ध्यान रखिए मैं प्लैनेट की बात कर रहा हूं, स्टार लॉर्ड तक नहीं गया, ठीक है। क्या आ जाए? सैटर्न आ जाए, राहु आ जाए, मार्स आ जाए या सन आ जाए। आपको देखना है कि कस्पल सब लॉर्ड का प्लैनेट कौन है। सैटर्न है तो आपको पता है वो तो डिले का ही कारक है, लेकिन आपको देखना है कि कहीं राहु मार्स सन तो नहीं है। ये भी आपको लेट मैरिज कराते हैं, और जी ज्यादा लेट नहीं करते हैं। कितना लेट करते हैं? आफ्टर 29 ईयर या आफ्टर 32 ईयर के बाद शादी होती है, ठीक है। तो ये तो आजकल कॉमन हो गया, लोग अरे मैं अभी तक,
हम्म, वेद काल पत्र के अनुसार तो आजकल की।
हाँ, अभी मैं जीवन में सक्सेस नहीं हूँ, मुझे जॉब नहीं लगी, ठीक है। ये तो आजकल 28-30 कॉमन हो गया। चलिए नो मैरिज। सेवेंथ हाउस का cuspal sub lord in the star lord, ये क्या दे दे? सिक्स टेन दे दे। क्या दे दे? सिक्स टेन दे दे, वन सिक्स टेन दे दे, ठीक है। अब यहां पर ये भी देख लें, ये देखिए नो कहने के लिए बहुत सारी चीजों पे विचार करना पड़ता है, ध्यान रखिएगा, है ना। नो कहने के लिए आपको बहुत सारी चीजों पे विचार करना पड़ेगा, तब आप ही नो कह सकते हो। अब उसको उसकी महादशा भी देखनी पड़ेगी, अंतरदशा, आने वाला समय देखना पड़ेगा उसका। ऐसा तो नहीं मैरिज को सपोर्ट करने वाली महादशा आ रही है, क्या आ रही है, ठीक है। क्योंकि अभी आप ये नहीं पढ़े हैं कि मैरिज में, अ, स्क्रिप्ट में कोई चीज नहीं दिख रही तो उसको कैसे देखना है, ठीक है। अब वो सीखने के बाद भी आपको कोई इवेंट होगा कि नहीं होगा, ये महादशा अंतरदशा बताती है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आगे की चीजें हैं, लेकिन आपको नजर कहाँ रखनी है कि यदि सेवेंथ हाउस का cuspal sub lord in the star lord six ten दे रहा है, अब उसमें आपने देखा कि स्टार लॉर्ड भी सिक्स टेन दे रहा है, सब लॉर्ड भी सिक्स टेन दे रहा है, ठीक है। तो पक्का नो कहने के लिए आपको श्योर होना पड़ेगा, कोई पॉसिबिलिटी, कोई उम्मीद जब नजर नहीं आएगी। जैसे मैंने कहा ना, एस्पेक्ट कब देख लें, जब आप उम्मीद खो देते हैं तब आप एस्पेक्ट भी देखते हैं, कोई अच्छा प्लैनेट देख तो नहीं, कहीं जुपिटर तो नहीं देख रहा है, तो चीज संभल जाएगी, ठीक है। वैदिक में क्या होता है, जुपिटर के एस्पेक्ट पड़ गई मतलब वो चीज संभल जाएगी, हंड्रेड एंड वन परसेंट वो चीज संभलती भी है, ठीक है। तो नो कहने के लिए आपको ध्यान रखना है, बहुत सारी चीजें देखनी पड़ती हैं, ठीक है, इसलिए नो आप डायरेक्ट नहीं कह सकते, वो आगे आगे आप सीखेंगे, लेकिन अभी जो सीख रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपको ध्यान रखना है। यदि cuspal sub lord in the star lord sub lord सब छह दस लेके बैठे हैं तो ये तो निश्चित है कि व्यक्ति की शादी नहीं होगी। क्लियर है?
सर जुपिटर कंजंक्ट होगा तो भी संभल जाएगा?
हाँ देखो, जुपिटर को एक पॉजिटिव प्लेनेट माना गया, ठीक है।
हाँ मतलब आपने एस्पेक्ट का तो कहा, पर कंजंक्ट होगा तो भी संभल जाएगा मामला।
हाँ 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 वही। हाँ हाँ हाँ, कंजंक्ट मतलब साथ में बैठा, आस्पेक्ट तो फिर भी दूर की बात है, दूर से देख रहा है ना। तो कंजंक्ट होना तो पॉजिटिव है आस्पेक्ट की अपेक्षा, ज्यादा पॉजिटिव है आस्पेक्ट की अपेक्षा।
हम्म। सर मैं पूछ रही थी कि सेवेंथ सीएसएल अगर अ, मान लो किसी का अ, ये चारों प्लेनेट में से कोई है और वन भी दे, फाइव भी दे, एट भी दे, दस ग्यारह भी दे, तो फिर उसको क्या करेंगे, क्या बोलेंगे?
हम्म हम्म।
ये तो अजीब सा नंबर हो गया ना।
कैसा?
जैसे अगर मान लो आपने चार प्लेनेट बताए ना, राहु, शनि, मंगल और एक और प्लेनेट बताया सन, कि अगर सी- हाँ लेट मैरिज के।
हम्म हम्म। ये तो लेट मैरिज के लिए बताया है, इनके नंबर थोड़ी देखना है, इनके नंबर नहीं देखना है। इनको देखना है कि कस्पल सबलॉर्ड के रूप में ये तो नहीं आ रहे।
हम्म। हाँ तो मान लो ये आ रहे हैं और नंबर भी दे रहे हैं ये वन फाइव एट भी दे रहे हैं, दस ग्यारह भी दे रहे हैं, और ए- किसी तरह से सिक्स भी जुड़ जा रहा है केपी के अंदर।
हम्म। नहीं, आप देखना क्या चाह रहे हैं?
नहीं तो पढ़ेंगे क्या, ये तो बहुत सारे नंबर आ गए तो इसको कह, कहेंगे क्या?
नहीं देखिए, पढ़ना तो आपको अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन है ना, सामने वाले ने क्या क्वेश्चन किया।
नहीं, सेवन सीएसएल जैसे है तो शादी ही का पूछेगा ना कोई, तो इसमें तो फाइव आ गया तो लव भी आ गया, एट आ गया तो कुछ और भी आ गया, टेन आ गया तो वो आपने निगेटिव नंबर बताए हैं टेन सिक्स, और इलेवन भी आ गया तो पॉजिटिव नंबर।
हाँ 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 हाँ। चलिए, अच्छा चलिए नंबर बोलिए, मान लीजिए स्टार लॉर्ड पे क्या आ रहा है?
स्टार लॉर्ड पर वन टेन इलेवन आ गया।
हम्म, ठीक है। और?
स्टार लॉर्ड बोले।
ठीक है, और सब लॉर्ड पे?
और सब लॉर्ड पे नहीं, सब लॉर्ड पर ये नंबर आया, स्टार लॉर्ड पर फाइव आ गया, फोर फाइव आ गया।
नहीं, एक कस्पल सब लॉर्ड होता है, एक सब लॉर्ड होता है। आप किसकी बात कर रहे हैं, इसकी बात कर रहे हैं?
शनि, ये वही सैटर्न की बात कर रहे हैं।
अच्छा, यहाँ पे सैटर्न आया और इसके नंबर आ रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ, और सेवन सी एस एल ये है।
तो ये तो सोर्स की बात है ना, ये तो अपने वो स्पाउस के बारे में जो जानना चाहेगा तब इन नंबरों को देखना और इस प्लेनेट को देखना, अन्यथा शादी से रिलेटेड कोई चीज के लिए नहीं देखते।
तो शादी का इसमें पता नहीं चलेगा कि शादी लेट है कि सबेर है कि लव मैरिज है, जैसे कोई आएगा तो।
ये तो ये प्लेनेट बस बताएगा, इन नंबरों को नहीं देखना आप। लेट और जल्दी के लिए केवल आपको कस्पल सबलॉर्ड के प्लेनेट को देखना है, क्या वो सैटर्न तो नहीं है, क्या वो राहु तो नहीं है, क्या वो मंगल तो नहीं है, क्या वो सन तो नहीं है।
हम्म।
यदि कस्पल सबलॉर्ड का प्लेनेट ये बनते हैं तो ये इंडिकेट कर रहे हैं कि लेट मैरिज होगी, नंबरों को नहीं देखना है।
तो लेट तो, और स्टार लॉर्ड अगर चंद्रमा हो गया फोर फाइव दे तो फिर इसको क्या पढ़ेंगे, लव मैरिज पढ़ेंगे और लड़ाई झगड़ा, मतलब फोर तो आपने अच्छा नहीं बताया है ना।
हाँ, फोर फाइव तो अच्छा नहीं है।
तो
शादी की बात कर रहे हैं आप तो शादी की बात कर रहे हैं तो खैर शादी के लिए तो देखो बहुत सारी चीजें देखते हैं।
अच्छा तो हाँ।
अब ये कहना चाहते हैं टू सेवन इलेवन कुछ नहीं आ रहा है, है ना।
हम्म, नहीं आ रहा है टू से, हाँ टू सेवन इलेवन नहीं आ रहा है।
हम्म देखिए ये फिफ्टी फिफ्टी का केस कहलाता है,
हम्म हम्म
है ना। लड़ाई झगड़ा प्यार मोहब्बत दोनों रहेगा।
हम्म हम्म। कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है ना इस तरह का, दोनों नंबर आने लगता है तो ये क्या बोले।
हम्म, उसकी पोजीशन देखिए ना, फर्स्ट नंबर पे आ रहा है कि सेकंड नंबर पे आ रहा है।
नहीं ये स्ट्रांगली
यदि चार आ रहा है पांच आ रहा है, यहाँ सेकंड नंबर पे आ रहा है, तो जिस प्लेनेट को देख रहे हैं वो यहाँ पर बैठा है, तो रिजल्ट आपको सबसे पहले ये मिलेगा, बाद में ये मिलेगा।
नहीं मान लो फिफ्थ, हाँ फिफ्थ में ही बैठा है और वन फाइव का रिलेशन बना रहा है।
हाँ तो आप बोलेंगे कितना भी झगड़ा हो लेकिन प्यार मोहब्बत में कमी नहीं आएगी।
और टीके की शादी।
हाँ क्योंकि यहाँ प्लेनेट बैठा है ना, और जहाँ बैठा है वो वहां की रिजल्ट सबसे पहले देगा, बाद में।
और बंदा जो खुद है उसके मेहनत से शायद शादी टिका रहे।
हाँ
वन नंबर आ गया ना।
वन नंबर आ गया। अब देखिए, अब आप देखेंगे कि सेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉट का प्लैनेट, ध्यान रखिए केवल प्लैनेट देखना है, नंबर नहीं देखना है, ठीक है।
हम्म
तीन कैटेगरी लिख रहा हूं, एक है सैटर्न, एक है जुपिटर, सन और वीनस, ठीक है।
हम्म हम्म
तीसरी कैटेगरी में है मार्स, मरकरी और चंद्रमा, ठीक है। आपने देखा कि सेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉट का प्लैनेट सैटर्न है, तो आपने एक चीज जानी कि लेट मैरिज होगी, ठीक है।
हम्म
अब यहां पर आप ये भी देख सकते हैं कि आपके स्पाउस के साथ आपका क्या एज डिफरेंस हो सकता है, ठीक है।
हम्म
यदि सैटर्न आया तो आपको मालूम है ये एक बूढ़ा ग्रह है, ठीक है। मतलब आपके आपके और आपके स्पाउस के बीच में एज डिफरेंस क्या होगा, बहुत ज्यादा होगा, ठीक है। ये ये इंडिकेट कर रहा है कि आपके और आपके स्पाउस के बीच में बहुत ज्यादा एज डिफरेंस होगा।
हम्म।
यदि आपने देखा सेवेंथ हाउस के कस्पल सबलॉट का प्लैनेट जुपिटर है, सन है और वीनस है, इनमें से कोई भी है, तो एक आपके धर्म के हिसाब से, आपकी संस्कृति के हिसाब से एक रिक्वायर्ड एज डिफरेंस जो होना चाहिए वो दोनों पति पत्नी के बीच में आपको मिलेगा, ठीक है। लेकिन यदि आपने देखा कि वो मार्स है, मरकरी है, मून है, तो वो कहीं ना कहीं इक्वल एज ग्रुप के व्यक्ति होंगे, पति पत्नी। वो जो पति पत्नी होंगे या जो उनका स्पाउस होगा वो इक्वल एज ग्रुप के होंगे। इक्वल का मतलब अब ये नहीं बोलना कि वो अठारह साल छह महीने तीन दिन का, लेकिन वो तो मैडम अठारह साल सात महीना, हाँ इक्वल एज ग्रुप का होगा।
मतलब दो तीन साल का फर्क।
मतलब दिखने में भी आप एक जैसे होंगे, एज ग्रुप भी आपका एक जैसा होगा। बस सैटर्न होगा तो आपके दोनों के स्पाउस के बीच में क्या होगा, एज डिफरेंस बहुत अधिक होगा, ठीक है। जुपिटर सन वीनस है तो एक आपके हिसाब से जो रीजनेबल होना चाहिए कि भाई दो साल, दस साल, पांच साल का एक अंतर पे हमारे यहाँ शादी होती है, वो ग्रुप चलेगा देश काल प्राप्त, देश काल के हिसाब से, ठीक है। जब बात आएगी राहु केतु की, है ना, तो आपको पता है क्या देखना है कि ये किसकी राशि में है या किस नक्षत्र में बैठे हैं, तो उस प्लेनेट से आप इनको कनेक्ट कर लेंगे और वो प्लेनेट क्या होंगे, इन्हीं में से कोई एक होगा, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग भी आप मान लीजिए आपको सेवेंथ हाउस का कस्पल सब लॉर्ड राहु मिल गया या केतु मिल गया, तो आप ये देख लीजिए ये किसकी राशि में बैठा है, ठीक है, उसका डिस्पोजिटर को पकड़ लीजिए।
मान लो बुध बुध की राशि में है और मंगल का नक्षत्र है तो इसको लड़ाई झगड़ा भी देखेंगे।
हाँ नहीं नहीं, हम यहाँ एज डिफरेंस की बात कर रहे हैं, ठीक है।
अच्छा अच्छा। हम्म।
हाँ, एज डिफरेंस में इन प्लेनेट के अलावा यदि राहु केतु आ गए तो आप देख लीजिए इसका डिस्पोजिटर कौन है, ठीक है, किसकी राशि में बैठे हैं, उसके समान ये व्यवहार करेंगे। मान लीजिए ये मिथुन राशि में बैठा तो किसके समान व्यवहार करेगा, मरकरी, तो मरकरी का फॉर्मूला लगा दीजिए, ठीक है।
हम्म
सैटर्न की राशि में बैठा तो सैटर्न का फॉर्मूला लगा दीजिए, मतलब एज डिफरेंस बहुत ज्यादा होगा, ठीक है। तो स्पाउस के बीच में यदि हम ये जानना चाहते हैं पति पत्नी के बीच में ज्यादा एज डिफरेंस है, कम है, इक्वल है, तो इस प्रकार से हम कस्पल सबलॉर्ड के प्लैनेट से इस चीज को देख सकते हैं, ठीक है।
हम्म
और क्या बताता है सेवेंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड? ध्यान रखिए प्लैनेट की बात कर रहा हूं, ठीक है, स्टार लॉर्ड तक नहीं गया हूं मैं, अभी जो पढ़ रहे हैं, है ना। अब क्वेश्चन आएगा, ये मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि मेरा स्पाउस कहाँ से होगा, कैसा होगा, ठीक है, कहाँ से होगा और कैसा होगा, तो आपको क्या देखना है, कहाँ से होगा, कैसा होगा, ठीक है, ये सारी चीजें आपको कौन बताता है, ये प्लेनेट और इसके नंबर्स बताएंगे, ठीक है। जैसे मैंने कल एग्जांपल में बताया था ना, घर के पास मिलेगा, दूर मिलेगा, पिताजी ढूंढेंगे, माताजी ढूंढेंगी, ठीक है, इस चीज से रिलेटेड होगा, तो ये सारी चीज जानकारी आपको सोर्स प्लेनेट मतलब कस्पल सबलॉर्ड प्लेनेट देगा।
हम्म सिग्निफिकेंट है
हम मान लीजिए सेवेंथ हाउस के कस्पल सबलॉर्ड का प्लेनेट मान लीजिए एक्स है और ये जाकर ट्वेल्थ हाउस में बैठा है। कहाँ बैठा है? ट्वेल्थ हाउस में। सर मेरा पति विदेश से आएगा कि नहीं आएगा, तो क्या बोलेंगे,
आएगा सर।
है ना, विदेश से नहीं आएगा तो एक डिफरेंट एनवायरनमेंट से आएगा। आप हिंदी भाषी क्षेत्र हैं तो पता चला वो दूसरे भाषा के क्षेत्र से आएगा, क्योंकि बारह नंबर क्या है, एक डिफरेंट एनवायरनमेंट में। बात समझ में आ रही? ठीक है,
सर अगर राहु राहु केतु होगा तो डिफरेंट रिलीजन से शादी होगा।
हाँ वेरी गुड, हाँ डिफरेंट रिलीजन में शादी होगी, ठीक है, अलग धर्म, अलग धर्म का होगा वो, है ना, क्योंकि सोर्स बता रहा है डिफरेंट रिलीजन और कास्ट।
और सेकंड में बैठ जाएगा तो फैमिली से भी।
ठीक है, ऐसे आप देख सकते हैं।
सर
हम्म,
सेकेंड होगा तो फैमिली के माध्यम से बोल सकते हैं कि शादी होगी।
हस्बैंड वाइफ
हाँ, चार नंबर आएगा तो
और टू, टू भी तो फैमिली है।
हाँ टू is, हाँ हाँ परिवार कुटुंब है टू।
सर आफ्टर मैरिज हस्बैंड और वाइफ वो जो डेट होगा वो ऐसा कोई संकेत है?
हाँ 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 अभी है ना, मैं बोला ना धीरे धीरे आप देखते जाइए, सारी चीजें आएँगी, बेसिक सारी कंडीशंस आएँगी।
ठीक ठीक है
ठीक है, चलिए आगे बढ़े। बेसिक सारी चीजें आएँगी, चिंता ना करें।
ठीक है।
मैं क्या बताया, जीवन का बहुत बड़ा वो है इवेंट। <laughs> ठीक है, इस, इससे ज्यादा तो मैं इसमें और चाइल्ड बर्थ, इसी में सबसे ज्यादा टाइम लगता है, बाकी सब चीजें तो फटाफट फटाफट हो, फटाफट, हाँ फटाफट हो जाता है।
क्वेश्चन भी सबसे ज्यादा इसी का आता है, इसका चाइल्ड बर्थ का।
ये भी एक खतरा होता है ना कि नहीं होता है?
हम्म।
हमारा साथी हमें छोड़कर भाग ना जाए, ठीक है।
अरे सर कहता है कि मेरा ब्लॉक कर दिया, वापस कभी आएगा कि नहीं, तो वो उसको कैसे देखेंगे? वो अ, इसमें नहीं है।
अरे मैडम अब, हाँ, अभी अपन देसी पढ़ लें फिर विदेशी पढ़ेंगे, ठीक है। वो सब यंग जनरेशन के क्वेश्चंस हैं, ठीक है।
हाँ ये इस तरह जैसे शादी वाले में नहीं आएगा, ये ये कुछ दूसरा सीएसएल में आएगा।
हाँ। हम्म, हम्म, वो, हाँ वो सब होरारी के वो जो रहते हैं ना टेलीफोनिक, सब होरारी से करना चाहिए। कुंडली वुंडली की जरूरत नहीं होती है, सबका तात्कालिक होते हैं।
हम्म।
ठीक है, वो होरारी से रिलेटेड है।
तो होरारी में कौन सा सीएसएल देखेंगे सर?
वो जब अपन होरारी पढ़ेंगे ना तो बताऊँगा, ठीक है।
अच्छा अच्छा, ठीक है, ठीक।
चलिए, स्पाउस रन अवे, आपको लग रहा है कि ऐसा तो नहीं मेरा स्पाउस छोड़कर भाग जाएगा। देखो भागने के घर जो होते हैं थ्री और ट्वेल्व होते हैं, ठीक है। थ्री क्यों होता है? क्योंकि मैंने आपको बताया आपका घर या आपका करंट एड्रेस क्या है, चार नंबर, तो उसका नेगेशन क्या होगा, तीन नंबर।
ठीक।
अब कोई व्यक्ति जब भी भागता है तो क्या होता है, वो कहीं जाकर ऐसी जगह छुप जाता है जो दूसरे लोग नहीं जानते, अंडरस्टैंड। तो अननोन प्लेस या different environment is twelve number. Unknown place या डिफरेंट एनवायरनमेंट, या वो कहीं ऐसी जगह भागेगा जो उसको लगता है कि मेरे सर्कल के लोग नहीं जानते, that is a different environment. तो वो है बारह नंबर, ट्वेल्व नंबर। तो इसलिए भागने के जो नंबर होते हैं तीन नंबर और बारह नंबर होते हैं, लेकिन ये आपके भागने के लिए, ठीक है। लेकिन भागने का खतरा आपको देखना है स्पाउस का, आपको अपने स्पाउस का देखना है। तो देखना आपको यही है तीन नंबर थर्ड हाउस, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो ये कौन सा हाउस है आपकी कुंडली में? आप अपनी कुंडली से स्पाउस के भागने का चेक कर रहे हैं ना, ठीक है। अब आपको देखना बारहवां घर, तो ये स्पाउस का बारहवां घर ये है ना, that is six.
तो यदि सेवेंथ हाउस का cuspal sublord in the star lord आपको थ्री सिक्स नाइन देगा, क्या देगा? थ्री सिक्स नाइन देगा, तो स्पाउस छोड़कर भाग सकता है। ठीक है, सिक्स और नाइन कहाँ से आए? ये है। ये तीन नंबर दोबारा क्यों आ गया? क्योंकि वो जहाँ रहता होगा वहाँ से भागेगा। ठीक है, वो जहाँ पर रहता होगा वहाँ से भागेगा। तो आपको three six nine number signify करेगा, तो स्पाउस छोड़कर भाग सकता है। ठीक है, स्पाउस रन अवे। ठीक है, मान लीजिए कोई पिताजी आए कुंडली दिखाने, है ना, उनको ये डर लग रहा है कि मेरी लड़की या मेरा लड़का भाग ना जाए, तो आपको ये चेक करना है।
तो सर
मैं बताया ना आजकल के मैं मैं बताया ना पाँच आठ बारह बहुत इंपॉर्टेंट है आज की जनरेशन के कारण से, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा। ठीक है, तो ये अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन है ना, क्वेश्चनर आपसे क्या क्वेश्चन कर रहा है तो आपको ध्यान रखना है इन नंबरों का।
तो फिफ्थ सीएसएल, ये फिफ्थ सीएसएल में भी लगा सकते हैं सर?
नहीं, स्पाउस की बात हो रही।
अच्छा अच्छा।
हाँ, स्पाउस की बात।
सर ये ये स्पाउस का जो तीन लगाया आपने, ये तो सेल्फ के केस में तीन होगा ना, स्पाउस के केस में
हम्म हम्म। हाँ, मतलब वो जहाँ रह रहा होगा वहाँ से भागेगा। ये जो तीन नंबर है ना, हाँ, ये जो नंबर है, नहीं देखिए ये जो नंबर है ये आपकी कुंडली के हैं।
चार का नेगेशन।
ठीक है, इस हाँ, इस नंबर को इसलिए कंसीडर किया गया कि स्पाउस जहाँ कहीं भी रह रहा होगा, करंट एड्रेस जहाँ से होगा वो वहाँ से चला जाएगा, मतलब नेगेशन ऑफ फोर नंबर उसका।
ठीक है ना, तो
ठीक है, उसको भी ले लिया यहाँ। ठीक है,
अच्छा, आप मान रहे हैं कि स्पाउस फोर्थ हाउस में ही रह रहा है,
नहीं मैंने क्या बताया, what is fourth house? Fourth house जहाँ पर भी आप करंटली प्रेजेंट है, that is fourth house. मान लीजिए आप दिल्ली में, दिल्ली में आपका घर है और आप जॉब चंडीगढ़ में करते हो, तो आपका करंट एड्रेस चार नंबर है।
तो स्पाउस का फोर्थ हाउस तो टेंथ हाउस है ना।
क्या बोल रहे हैं आप?
नहीं, स्पाउस का फोर्थ हाउस तो टेंथ हाउस है ना। ये मतलब मेरा टेंथ हाउस मेरे स्पाउस का फोर्थ हाउस है ना।
हाँ हाँ हाँ, नहीं नहीं नहीं, मैं आपकी बात समझ गया। नहीं नहीं, मैं आपकी बात समझ गया। मैंने क्या कहा, ये दो नंबर जो है वो आपकी कुंडली के हैं, मतलब आपने अपनी कुंडली से स्पाउस के नंबर देखे हैं। ये जो नंबर है, हाँ
तो सिमिलरली सिमिलरली स्पाउस का हाउस भी टेंथ नंबर होगा।
हाँ हाँ, मैं आपको समझ गया, लेकिन ये जो फोर्थ हाउस है ये उसका देख रहे हैं, उसकी कुंडली का। ठीक है, जब आप भागेंगे तो आपके लिए कोई दो ही नंबर चाहिए, थ्री एंड ट्वेल्व। ठीक है, आप अपने घर को छोड़कर भागेंगे, यदि फोर्थ हाउस का कस्पल सब लॉर्ड थ्री और ट्वेल्व सिग्निफाई कर देगा तो आप घर को छोड़कर भाग सकते हैं। ठीक है, ये जो थ्री नंबर फोर का नेगेशन लिया गया है वो उस क्लाइंट का लिया गया, मतलब सामने वाले व्यक्ति का है, उसका इस कुंडली से कोई लेना देना नहीं। ये जो कुंडली बनी है स्पाउस की बनी है, लेकिन ये जो चार नंबर का नेगेशन लिया है वो सामने वाले का मान के लिया गया है। बात समझ में आ रही?
यहां से हमने उसका नहीं लिया है चार नंबर, हमने ये माना है कि वो जहां रह रहा होगा, मतलब उसकी कुंडली में नेगेशन आ रहा है, अपने वो करंट एड्रेस को छोड़कर भाग रहा होगा कहीं से, ठीक है। तो ये उसका नेगेशन, तभी तो मैंने आपको बताया ना, ये जो दो नंबर है वो आपकी कुंडली, मतलब स्पाउस, हमने आपकी कुंडली में स्पाउस को फाइंड आउट किया था, वो ये दो नंबर वहां के हैं। लेकिन ये जो तीन नंबर लिखा है ये उसकी कुंडली का है, मतलब वो जहां पर भी करंट एड्रेस में रह रहा होगा वो उसको छोड़ेगा, तभी वो उसका भागना होगा, ठीक है। तो इसका भागना पक्का हो गया क्योंकि हमने उसकी कुंडली को भी देख लिया और अपनी कुंडली को भी देख लिया, ठीक है। तो जब आपको थ्री सिक्स नाइन मिलेगा तो स्पाउस छोड़कर भाग सकता है।
सर सिक्स एंड नाइन किसके लिए है?
सिक्स एंड नाइन आपने अपनी कुंडली से देखा स्पाउस के भागने का नंबर,
ओके सर।
ठीक है। और ये जो तीन नंबर लिया आपने स्पाउस सामने वाली की कुंडली से लिया कि वो जहां भी रह रहा होगा वहां से भागेगा, तो उसका नेगेशन ले लिया, ठीक है।
बात ठीक सर। ठीक है।
चलिए अब एक योग होता है,
सर ये सेवेंथ कस्पल, ये सेवेंथ कस्पल सब लॉर्ड देखना है ना?
हाँ हाँ सेवन, सब सेवेंथ है, ठीक है।
हाँ ओके। ओके।
नाइन्थ कहाँ आएगा अभी मैं लास्ट में लिखाऊंगा आपको, ठीक है। तीन ही घर देखना है, ठीक है, ज्यादा देखने की जरूरत ही नहीं पड़ती, बहुत सारी शादी करने वाले भी नहीं आते आपके पास, ठीक है। चलिए एक अ, वो होता है ना विधवा योग या विदुर योग, है ना, मतलब पत्नी मर जाए या पति मर जाए, तो क्या देखेंगे भाई? देखिए पति या पत्नी कब मरेगा? शादी के बाद मरेगा, मतलब किसी से वो व्यक्ति शादी कर लेगा तभी वो उसका पति बनेगा या पत्नी बनेगी, है ना, उसके बाद वो मरेगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं उसकी कुंडली में डुअलिटी के योग होंगे, ठीक है। शादी दो कंडीशन में होती है, एक स्पाउस के मरने के बाद होती है, दूसरा उस स्पाउस के रहते हुए होती है, तीसरा डाइवोर्स लेने के बाद होती है। तो डाइवोर्स वाले केस में हो सकता है कि स्पाउस आपका जिंदा हो, ठीक है। तो लेकिन हम ये पॉसिबिलिटी मान के चलेंगे जब तक उस क्लाइंट की कुंडली में डुअलिटी के योग नहीं होंगे, क्योंकि डुअलिटी का योग इसलिए उसकी कुंडली में आया है कि या तो उसका स्पाउस उसको छोड़कर चला जाएगा। छोड़ने के दो तरीके हैं, या तो वो छोड़ के इधर उधर चला जाए या छोड़ के दुनिया से चला जाए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दुनिया से छोड़कर जाना भी डुअलिटी से कनेक्ट है। भाई कोई इवेंट होना है तो उसका कारण भी तो जनरेट होगा, तो यहां पर कारण जनरेट क्या हो सकता है उसकी पॉसिबिलिटी की यहां पर गणना की जा रही है with the help of duality, ठीक है। तो अब आपको मालूम है कि आप डुअलिटी कैसे देखते हैं। सेवेंथ हाउस के कस्पल सबलॉर्ड को कहां पर देखेंगे? डुअल साइन में, ठीक है, है ना, डुअल साइन तीन नौ बारह, कहीं वहां तो नहीं बैठा है।
नौ बारह। हम्म, यस सर।
फिर किससे कनेक्शन देखेंगे? क्या वो मरकरी ऑटोमेटिक तो नहीं बन गया, या आप कनेक्शन देखेंगे?
किससे? मरकरी से।
मरकरी से।
जुपिटर भी ले सकते हैं। क्यों ले सकते हैं? क्योंकि ये डुअल राशियों का मालिक है। ठीक है, आस्पेक्ट भी देख लीजिए, किनके, इनके और इनके। किस पर? सेवेंथ हाउस के कस्पल सब लॉर्ड पर। मैं बताया ना, पॉसिबिलिटी ढूंढना है, कनेक्शन ढूंढना है। ठीक है, पहले तो उसकी कुंडली में डुअलिटी की योग होना चाहिए, तभी या तो उसका स्पाउस उसको छोड़ेगा या उसकी मृत्यु होगी। अब हम चूँकि विधवा या विदुर योग को देख रहे हैं, it means हम ये फाइंड आउट करना चाह रहे हैं उसकी डेथ को, है ना। तो अब आप जाएँगे इसके बाद, इसके बाद आप देखेंगे स्टार लॉर्ड। ठीक है, स्टार लॉर्ड क्या दे दे? मारका एंड बाधका, मारका प्लस बाधका। ये क्या होते हैं, जब हम लॉन्जेविटी पढ़ेंगे तो मैं आपको बताऊँगा। मारका फिक्स होते हैं, आपको पता है, और बाधका जो होते हैं वो सेवन, नाइन और इलेवन। देखिए इलेवन नंबर यही खतरनाक होता है, वरना सबसे अच्छा नंबर है eleven number, because eleven number is for the desire fulfilment number, है ना। हर एक इवेंट में आना उसका अच्छा माना जाता है, लेकिन ये इलेवन नंबर एक ही जगह खराब हो जाता है जब वो बाधका बन जाए आपके लिए। ठीक है, कैसे बनता है ये सब हम लॉन्जेविटी की क्लास में पढ़ेंगे। ठीक है, तो आपने देखा कि सेवेंथ हाउस का कस्पल सब लॉर्ड, देखो मरना मतलब रिजल्ट, तो इसका कनेक्शन कहाँ पर बनेगा? स्टार लॉर्ड से बनेगा। ठीक है, अब आप स्टार लॉर्ड में देखेंगे कि मारका या बाधका से कनेक्ट तो नहीं हो रहा। मारका आपको फिक्स होता है हर एक व्यक्ति के लिए टू सेवन है। ठीक है, देखिए शादी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट नंबर है और यही मारका भी है। ठीक है, और बाधका क्या होते हैं वो अपन आगे कैसे निकालते हैं, ये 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 तीनों नहीं होते हैं ना, इनमें कोई एक होता है और हर वो व्यक्ति के लिए अलग अलग होता है, या तो सेवन होगा या तो नाइन होगा या तो इलेवन होगा, कभी दो नहीं होंगे कभी तीन नहीं होंगे, केवल एक बाधका बनता है। ठीक है, एक नंबर बाधका बनता है, कैसे बनता है वो हम आगे सीखेंगे। अब आपने देखा कि स्टार लॉर्ड जो है वो मारका एंड बाधका से कनेक्ट हो गया है, तब आप कहेंगे कि उसकी कुंडली में विदुर योग या विधवा का योग है। ठीक है, चलिए।
यस।
मतलब सर
हाँ।
ट्वेंटी फाइव परसेंट लोगों का मरने के चांस है शादी के तुरंत बाद, टू सेवन इलेवन।
<laughs>
<laughs> वेरी नाइस।
मतलब चार चार लग्न के चार लग्न होते हैं तो ट्वेंटी फाइव परसेंट हो गया।
हाँ, वो चर अचर से निकालते हैं, अब सीखेंगे आगे। ठीक, देखो ना, मारका स्थान क्या है? टू और सेवन, ये आपकी फैमिली है, ये आपका स्पाउस है।
इन्हीं दोनों के चलते पूरा जिंदगी मरता है आदमी।
ठीक है, और ये रोज बाजू में आपके चौबीस घंटे <laughs> रहता है। ठीक है, और सबसे बड़ा शत्रु कौन है? जो हमको, जो हमारे आसपास है, वही हमारा सबसे बड़ा शत्रु, क्योंकि वो हमारे सारे भेद जानता है ना। तो शत्रु की कैटेगरी में किसको खतरनाक माना गया? एक तो वो अननोन है और साथ ही साथ हमारे आसपास है। ठीक है, तो यदि आप उसको कनेक्ट करेंगे ना तो ये टू और सेवन बड़े रिलेवेंट दिखेंगे आपको। ठीक है, शत्रु मारका, यहाँ हम ये नहीं करेंगे हमारा स्पाउस हमारा शत्रु है। ठीक है, मारका मतलब शत्रु हमारा, जो हमें हानि पहुंचाए, कष्ट पहुंचाए, वो हमारा शत्रु है। ठीक है, चलिए
तो सर इसमें ये टू और सेवन
बस दो मिनट मैडम और दो मिनट और, है ना, फिर अपन सारे क्वेश्चन करेंगे, ये लास्ट है। चलिए,
जी।
मेरे को मालूम तो बहुत सारे क्वेश्चन आएँगे, इसलिए मैं सब निकाल के बैठा था। ठीक है, इसके बाद आप लोग क्वेश्चन करिए। इस लैंग्वेज को आपको समझते हैं, स्टार लॉर्ड तक जाना है।
एंगेजमेंट।
तो मेरी इंग्लिश से अंदाजा नहीं लगाई कि मेरी इंग्लिश अच्छी बहुत ही खराब है ना, मैं हिंदी मीडियम का स्टूडेंट हूँ, बीच बीच में वो थोड़ा सा निकल जाती है। ये सर ने कहा था ना वही, रंजना मैडम के लिए
नहीं नहीं, मेरा नहीं है सर।
ये वाला नहीं, ये लाइन आपके लिए कह रहा हूँ, काम की है
हाँ, ये बहुत इम्पोर्टेंट है।
ना। No marriage with a love partner, and का मतलब है चार नंबर आना ही चाहिए। देखिए भाई म्यूट करिए, किसकी आवाज आ रही है। ये कॉन्फ्लिक्ट लिखा है ना, कॉन्फ्लिक्ट मतलब लड़ाई झगड़े, वाद विवाद।
तो ये क्या लिखा है, छह बारह के बाद
एंड, एंड फोर मतलब फोर मस्ट होना चाहिए।
एंड अच्छा।
म्यूट कर लीजिए, किसके पीछे से आवाज आ रही है। Conflict in marriage, seventh house cuspal sublord in the star lord should signify six, eight, twelve with influence. Influence का मतलब आप समझते हैं कंजंक्शन, दृष्टि, Influence of Mars, Mars जो है लड़ाई झगड़े का प्लेनेट है, कॉन्फ्लिक्ट देता है, लड़ाई झगड़ा उत्पन्न करता है, ठीक है। तो यदि आपने देखा कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस का मतलब कनेक्शन समझ जाइए ना, जनरल लैंग्वेज में कनेक्शन तो नहीं बनाना है मार्स, जैसे हमने डुअलिटी के लिए कनेक्शन ढूंढा था ना, तो उसको हम कह सकते हैं इन्फ्लुएंस विद डुअल साइन और इन्फ्लुएंस विद दी मर्करी, तो वही शब्द का मतलब है कनेक्शन।
ये जो एरो से पहले नंबर लिख रहे हैं वो सीएसएल का नंबर है?
एरो मतलब नहीं, एरो मतलब स्टार लॉर्ड तक जाना, ये नंबर स्टार लॉर्ड के हैं।
नहीं, सा, उससे पहले जो सात लिखा है वो
ये मतलब सेवेंथ हाउस के कस्पल सब लॉर्ड को देखना है, फिफ्थ हाउस, हाँ ये, हाँ हाँ, ये वो नंबर है, मेजर नंबर।
सीएसएल, सीएसएल है ना वो?
किसकी स्क्रिप्ट बनानी है? थर्ड हाउस के कस्पल सब लॉर्ड की, फिफ्थ हाउस के कस्पल सब लॉर्ड की, ये है इसका मतलब। Marriage to a widow, seventh house का कस्पल सब लॉर्ड।
हम्म, बैठना बैठना। हाँ हाँ, मतलब बंद कर दूंगी, कोई बात नहीं, मैं फिर ले लूंगी, दोबारा पढ़ लूंगी इसको।
मतलब सर ये विडो का मतलब है इसमें विदुर और विधवा दोनों शामिल है ना?
हम्म, दोनों दोनों। हम्म, हम्म, दोनों दोनों।
दोनों केस में?
हाँ वो तो सेवेंथ हाउस देखना है, हस्बैंड का देखेंगे।
नहीं नहीं, मतलब वि- विधवा और विदुर।
हाँ मेल का देख रहे हैं तो, हाँ हाँ मेल का देख रहे हैं तो फीमेल के लिए हो गया, फीमेल का देख रहे हैं तो मेल के लिए हो गया।
अच्छा। नहीं, इससे ऐसा लग रहा है ना कि ये सिर्फ विडो के लिए कंडीशन है।
हम्म, हाँ समझ गए, हाँ समझ <laughs> समझ गए, समझ गए आपकी बात। ये देखिए ये क्वेश्चन अभी आप लोगों ने किया।
और सेवन सीएसएल सर खुद ही मार्का बद का हो तो, दोनों हो तो?
नहीं सीएसएल से थोड़ी न- अब तो स्टार लॉर्ड से कोई भी रिजल्ट फाइंड करते हैं ना।
हाँ हाँ, मतलब वही स्टार लॉर्ड खुद ही मार्का बद का हो तो।
हम्म। तो बताया ना अभी मार्काबाद का है तो स्पाउस की लाइफ पे खतरा है।
हाँ, जैसे मिथुन लगन में हुए ना बृहस्पति मारक बाधक दोनों।
हम्म, हम्म। क्या second marriage while still married to,
ये तो मुस्लिम्स के लिए ही होगा ना?
<laughs> क्या है वो तो देखो फॉर्मूला तो सबके लिए, मल्टीपल मैरिज आप कहेंगे तो मुस्लिम के लिए है ना, स्टार लॉर्ड भी मरकरी है, कस्पल सब लॉर्ड भी मरकरी है, सब लॉर्ड भी मरकरी है, और ड्यूअल राशि में भी जाकर बैठा है, अपनी राशि में <laughs> जाकर बैठा है, तो इतनी सारी विशेषताएं वैसे थोड़ा सा मुस्लिम्स में ज्यादा मैरिजेस होती हैं, ठीक है, वहाँ ये ज्यादा देखने को मिलेंगे।
Second marriage while, while मतलब जबकि है ना, still married to first, first spouse, इसका मतलब है आपका पहला पार्टनर जिंदा है, ठीक है। Second marriage while still marriage to first, मतलब एक व्यक्ति से आपने शादी कर रखी है, वो जिंदा भी है, सब है, लेकिन आप दूसरी शादी करने जा रहे हैं। That is seventh house का cuspal sub lord in the star lord should signify two seven and, and मतलब ये होना ही चाहिए।
वैसे हिंदूज में जो है साउथ इंडिया में और गुजरात में अभी भी है दो मैरिज वाले लोग,
हाँ तो वो मरकरी, मरकरी रहेगा। लेकिन जहाँ कल्चर है वहाँ तो कोई दिक्कत नहीं, द्वेष काल देखना जरूरी है।
जबकि लीगली अलाउड नहीं है।
नहीं, हिंदू मैरिज एक्ट में तो ऐसा कर ही नहीं सकते। तो जितने हीरो हीरोइन लोग हैं उन्होंने क्या किया, मुस्लिम धर्म को अडॉप्ट किया, फिर दूसरी शादी करी। अधिकांश जो है ना,
हेमा मालिनी ने किया है।
हेमा मालिनी नहीं, धर्मेंद्र ने किया है, ठीक है।
हाँ वही धर्मेंद्र।
<laughs> उसने तो पहली शादी करी थी, धर्मेंद्र ने दूसरी शादी करी।
<laughs>
तो कैसे शादी करी, पहले मुस्लिम धर्म को अडॉप्ट किया, then उसके बाद शादी कर ली, कानून का तोड़, ठीक है। जैसे मैंने बोला ना, आठ दिख रहा है, शादी को जाके रजिस्टर्ड करा लो, यूटिलाइजेशन ऑफ नंबर, ठीक है। तो हमने यूटिलाइजेशन ऑफ क्या कर लिया, कानून। Jupiter and Mercury influence in dual sign, ये सारी चीजें आप पढ़ चुके हैं, ये मैं केवल आपको नियम लिखा रहा हूँ। इसीलिए मैं क्या होता है सारी चीजों की पृष्ठभूमि बता देता हूँ। पृष्ठभूमि इन द सेंस किसका क्या रोल है ना। थोड़ा सा दिक्कत जाती है स्क्रीन देखने में। ये सारे फॉर्मूले मैंने लिख दिए हैं, ठीक है, शादी से रिलेवेंट। तो ये आपका टॉपिक था मैरिज, जो कि सबसे बड़ा टॉपिक था।
सर
बताइए अब किसका क्या क्वेश्चन है।
वो सर इंटर कम्युनिटी लिखा है ना, वो इंटर रिलीजियन है, वो इंटर
हाँ, इंटर कम्युनिटी, हाँ इंटर रिलीजियन इंटर कम्युनिटी एक ही बात हो गई।
हाँ वो ऐसा नहीं है कि राजस्थानी और गुजराती वाला वो नहीं है ना, इंटर रिलीजियन ही है ना।
हाँ, राहु और केतु आ जाएँगे तो रिलीजन धर्म आ जाएगा।
हाँ हाँ ठीक है।
राहु और केतु आ जाएगा तो धर्म परिवर्तन जरूर आएगा।
ठीक है, एक्चुअल में हम क्या बोल देते हैं inter caste marriage. Caste is a different thing और धर्म is a different thing, है ना। जैसे आपने बोला ना गुजराती और राजस्थानी, ये कास्ट है, ठीक है। लेकिन हिंदू मुस्लिम, हिंदू सिख, ये क्या है? रिलीजन, धर्म है।
ये इतने काम का आपने दिया है ना सर, इसको रख के हम सारा बताएँगे।
प्रैक्टिस से याद हो जाएगा ना।
सर सर मेरा क्वेश्चन है कि जो आपने बोला था कि if spouse divorces और डाइज तो seventh cuspal lord through its NL gives मारक प्लस बाधक, that implies widowhood.
हाँ जी। हम्म, बताओ। hmm हम्म हम्म।
सो ये मारक और बाधक सेवेंथ कस्पल सब लॉर्ड उसका नक्षत्र लॉर्ड और टू सेवन ही देखेंगे या सेवेंथ से टू सेवन देखेंगे?
नहीं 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 नहीं, आप तो उस कुंडली किसकी देख रहे हैं? जातक की देख रहे हैं ना।
ये जातक ही देख रहे हैं।
हाँ, जातक की कुंडली, आपके पास तो सामने वाली कुंडली नहीं ना, ये सब जातक की कुंडली से सामने वाली की चीजें देख रहे हैं।
तो फिर बाधक भी जातक का खुद का देखेंगे जो भी
नहीं नहीं, मार्का एंड बाधका जो है वो जो ये इंडिकेशन दे रहा है,
हाँ। हम्म।
ठीक है। मार्का एंड बाधका से आने का मतलब है कि वो इंडिकेशन दे रहा है, क्योंकि यदि स्पाउस की लाइफ देखना तो आपको फिर फर्स्ट हाउस के कस्पल सबलॉर्ड को एग्जामिन करना पड़ेगा। वो यदि मारका बाधका देगा तो उसके जीवन पे कष्ट आएगा, ठीक है। लेकिन हमने यहाँ किसकी स्क्रिप्ट बना रखी है? सेवेंथ हाउस की, तो वो ऑटोमेटिक मारका बाधका बन जाएगा सेवेंथ हाउस का। जैसे लॉन्जिविटी पढ़ेंगे ना तो अपन लॉन्जी, हाँ
मतलब सर अपनी लड़, अपनी लड़की का शादी कर रहे हैं तो प्रोस्पेक्टिव लड़के का चार्ट देखना है कि उसमें है कि नहीं है।
क्या,
अपनी लड़की तो अच्छी है,
हाँ हाँ,
तो अपनी लड़की की शादी अरेंज कर रहे हैं तो लड़के का चार्ट देखना है कि कहीं।
ये, हाँ, ये अभी तक आपने जितना कुछ भी पढ़ा है ये आप अपने बच्चे के चार्ट में देख रहे हैं, या वो लड़की हो चाहे लड़का।
नहीं, जब हम लड़की अपनी लड़की की शादी कर रहे हैं तो हमें वो जो लड़का जिससे शादी होना है उसका चार्ट में देखना है ना कि कहीं वो हमारी लड़की के लिए डेंजर ना हो जाए।
देखिए वो देखने के लिए दूसरे फॉर्मूले हैं। अभी तक आपने जितना पढ़ा है, यदि आपकी लड़की की शादी करने जा रहे हैं तो आपको लड़की की चार्ट में देखना है, यदि आप अपने लड़के की शादी में करने जा रहे हैं तो जितनी टर्म्स एंड कंडीशन आपने पढ़ी, जितने सारे फॉर्मूले पढ़े, सब आपको अपने लड़के की कुंडली में देखना। अब लड़का लड़की के लिए अच्छा है खराब है, that is called कुंडली मिलान, है ना। ये एक डिफरेंट पार्ट होता है, इसके लिए दूसरी चीजें देखी जाती है, इसके लिए रूलिंग प्लेनेट की मदद ली जाती है, ठीक है। तो वो एक एडवांस का हिस्सा है।
सर सर आपने बताया था कि वो जो माने शादी के बाद भी अगर कोई माने अफेयर है कि वो क्योंकि दूसरा है तो वो फोर्थ हाउस देखना है।
हम्म, हम्म, नहीं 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 नहीं, जैसे मान लीजिए कोई महिला आती है शादीशुदा है, उसको अपने स्पाउस के कैरेक्टर को लेकर डाउट है, तो आप एग्जामिन सेवेंथ हाउस को करेंगे, फिफ्थ हाउस थोड़ी करेंगे।
तो अगर जो, जो जातक जिसके जी जी या नहीं नहीं नहीं, वो नहीं, सेवेंथ हाउस तो करेंगे, अगर फोर्थ आया तभी कंफर्म होगा।
हाँ हाँ, चार नंबर आया तो आपको लगेगा कि वो हो सकता है कोई सीक्रेट लाइफ जी रहा है, अब यहाँ पर ये चार नंबर मदर नहीं बनेगा, अंडरस्टैंड है ना?
अच्छा।
क्योंकि देखिए जो प्रश्न है, मैंने बताया ना, नंबरों को क्वेश्चन के विथ रिस्पेक्ट सोचना है आपको, क्योंकि एक नंबर तो बहुत सारे सिग्निफिकेशन दे रहा है।
लेकिन सब सेवंथ हाउस में तो उसकी मैरिज हो गई है ना, तो- और यदि वो चार नंबर उस समय नहीं दिखा रहा है।
नहीं तो मैरिज हो गई, लेकिन उसका प्रश्न क्या है, अपने स्पाउस से रिलेटेड है ना, तो स्क्रिप्ट तो स्पाउस की बनाएँगे।
हाँ। अच्छा, और मान लीजिए उसमें भी चार नंबर नहीं आया तो?
नहीं आया तो फिर वो सामने वाला का आंसर क्या होगा? नो। आप जबरदस्ती की डाउट कर रहे हैं, हो सकता है आपकी राहु की माता से चल रही है, आप भ्रम में जी रहे हैं।
यदि एलएसआरडी में आ गया तो?
नहीं, वो सब चीजें तो अलग है। <laughs>
अगर सीएसएल में जैसे चार नहीं आया स्टार लॉर्ड में, लेकिन दशा अंतरदशा अगर चल गई और उसमें चौथा भाव एक्टिव।
हम्म। हाँ, वो अब वो सब आगे की चीजें हैं, है ना।
अच्छा।
है नहीं है ये ये सब एडवांस है ना। चलिए और बताइए किसी का आज से रिलेटेड कोई क्वेश्चन, क्योंकि फिर वो कहानी में जाएँगे तो वो लंबी हो जाएगी ना। जिस चीज को हम बाद में पढ़ते हैं वो बाद ही में रहे तो ज्यादा बेटर, क्योंकि फिर कनेक्टिविटी खराब हो जाएगी। चलिए ठीक है।
सर आप सर आप बोले है डुअल साइन थ्री नाइन ट्वेल्व, इसमें सिक्स को नहीं लेंगे?
हम्म। हम्म। हाँ, छह को कंसीडर नहीं करते हैं दो केसेस में, एक तो ये मैरिज का हो गया और दूसरा चाइल्ड बर्थ में हो।
अच्छा, ये दो केसेस में सिक्स को कंसिडर नहीं करते।
नहीं करना, हाँ।
हाँ, ओके सर।
तो ये दो, हाँ दो केसेस में। अभी जब इसके बाद चाइल्ड बर्थ पढ़ेंगे तो उसमें भी इसको कंसीडर नहीं करना, ठीक है। बंजर राशियों में आती है वो वन फाइव सिक्स, वहाँ पर चाइल्ड बर्थ में उसको वहाँ कंसीडर करना।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, ठीक है।
चलिए बताइए भाई, और क्लोज करें, लंबी क्लास हो गई आज की, है ना।
Yes sir.
Yes sir.
तो पीडीएफ नहीं मिलेगा?
पीडीएफ क्या, पीडीएफ यही है, अब नोट्स बनाइए इसको।
हम्म।
इतना स्क्रीन पर लिखा हुआ इतना अच्छा है।
अब तो मेरा, हाँ नहीं, अब अब वो स्क्रीन ही चलेगी अब तो, क्योंकि पीडीएफ वाला पोर्शन खत्म हो गया, स्लाइड वाला पोर्शन खत्म हो गया, जो फंडामेंटल है ना लेक्चर वाला, अब प्रैक्टिकल में आ गए।
हम्म। नहीं, स्लाइड वाला नहीं, जैसे इम्पोर्टेंट नंबर्स हुआ ना शादी का, डिवोर्स का।
नहीं तो ये जब आप अपना टैबलेट में देखते हैं ना, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए उसका।
हाँ, नोट्स बनाए।
जब आप पढ़ते हैं ना, जैसे मेरी स्क्रीन दिख रही है आपको, उस समय स्क्रीनशॉट ले लीजिए तो सारे नंबर आपके सामने आ जाएँगे।
बार बार रिकॉर्डिंग सुनना पड़ेगा तभी, और नोट्स बनाने पड़ेंगे खुद अपने हाथ से।
तो लिखना लिखना लिखना, क्योंकि लिखने से क्या होता है ना, जैसे मान लीजिए रंजना मैडम कहीं प्रेडिक्शन दे रही है, आपको कोई डाउट आया, तो अब आप फोटो ढूँढने से अच्छा ना कॉपी पलटा लेंगे, क्योंकि आपको ने कहाँ कहाँ लिखा है आपको पता होगा। ठीक है, और वो यदि आपने उसको एक बार पलटा के देख लिया, एक बार यदि आपने किसी चीज को पलटा के देख लिया तो वो आपको जीवन भर याद रहेगी।
हाँ, ऐसे वीडियो में तो कौन से
फोटो आप कितनी बार देख लें, वीडियो आप कितनी बार भी देख लें, लेकिन यदि आपने लिखे को पन्ने पलटा के देख लिया, यार मेरे को ये डाउट था, इसका क्या आंसर है जरा मैं देख लूँ, तो वो हमेशा याद रहेगा। ये तो पक्का है।
क्योंकि रिकॉल किसी चीज को करना ही मेमोरी होता है। आपने यदि किसी चीज को रिकॉल कर लिया मतलब आपकी मेमोरी में सेट है।
और प्रैक्टिकल में हो तो और ज्यादा हमेशा के लिए बैठ जाए।
चलिए ठीक है, क्लास ओवर करते हैं। सभी को जय श्री राम, गुड नाइट, नमस्कार।
जय श्री
नमस्ते Sir.
जय Shri Ram.
Ram sir. हाँ।
Good night sir.
Good night. नमस्ते।
नमस्ते।
Good night sir.
नमस्ते मैडम।